गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, थर्टी टू निकाल लीजिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। बहुत ही बढ़िया question. The management of Beena and Reena limited are worried about their increasing labour turnover in the factory, and before analyzing the causes and taking remedial steps, they want to have an idea of the profit foregone as a result of labor turnover in the last year. कुल मिलाकर बात यह है कि कंपनी के अंदर लेबर टर्नओवर रेट ज़्यादा है और लेबर टर्नओवर रेट ज़्यादा होना अच्छा नहीं माना जाता, तो कंपनी कुछ एक्शन तो लेना चाहती है ताकि लेबर टर्नओवर रेट कम हो, बट उस एक्शन को लेने से पहले वो ये जानना चाहती है कि लेबर टर्नओवर होने की वजह से कितना प्रॉफिट फॉरगॉन है। अंडरलाइन करो वर्ड प्रॉफिट फॉरगॉन। क्या मतलब फॉरगॉन का? फॉरगॉन का मतलब है प्रॉफिट लॉस्ट। क्या मतलब है? Profit lost. देखो, लेबर को एम्प्लॉय करने में, इंटरव्यू करने में, ट्रेन करने में बहुत सारे खर्चे होते हैं। तो खर्चा क्या है मेरा? Profit foregone. खर्चा कहाँ से पे कर रहा हूँ मैं? प्रॉफिट से तो पे कर रहा हूँ खर्चा। एक तो मेरे सारे खर्चे प्लस क्योंकि, क्योंकि लेबर फैक्ट्री में नहीं है, छोड़ के चली गई, प्रोडक्शन नहीं होगा, प्रोडक्शन नहीं होगा, माल नहीं बिकेगा, माल नहीं बिकेगा, कंट्रीब्यूशन नहीं होगा, प्रॉफिट नहीं होगा। तो ये क्या है मेरा प्रॉफिट लॉस्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। Last year sales amounted to rupees eighty three lakh three thousand three hundred. पिछले साल कितनी सेल हुई थी? तिरासी लाख तीन हजार तीन सौ। And PV ratio was twenty percent and PV ratio was twenty percent. तो मैं अगर आपसे पूछूं कि इन दो इंफॉर्मेशन के बेस पे क्या आप कंट्रीब्यूशन निकाल सकते हैं कि पिछले साल कितना कंट्रीब्यूशन कमाया, कंट्रीब्यूशन कितना कमाया इन प्रीवियस ईयर। तो देखो फॉर्मूला क्या था, सेल्स गुना पीवी रेशो। सेल कितनी है? तिरासी लाख तीन हजार तीन सौ और पीवी रेशो आपका ट्वेंटी परसेंट। तो सेल्स हो गई आपकी तिरासी लाख तीन हजार तीन सौ का ट्वेंटी परसेंट। से अब कंट्रीब्यूशन हो गया आपका सोलह लाख साठ हजार छह सौ साठ।
सोलह लाख साठ हजार छह सौ साठ। ये क्या है? कंट्रीब्यूशन जो पिछले साल कंपनी ने कमाया। जैसा कि मैंने आपको बताया था, कंट्रीब्यूशन लॉन्ग टर्म में डिसीजन मेकिंग कंट्रीब्यूशन के बेस पे होती है, बिकॉज लॉन्ग टर्म के अंदर फिक्स कॉस्ट में चेंज नहीं होता है, है ना। तो कंट्रीब्यूशन बिकम्स प्रॉफिट। तो ये कंट्रीब्यूशन कह लो या लेमैन के लैंग्वेज में इसी को आप प्रॉफिट कह लो। आगे बढ़ते हैं। The number of actual hours worked by the direct labour force was 4.45 lakhs. Actual में कितने घंटे काम किया लेबर ने? चार लाख पैंतालीस हजार घंटे काम किया, ठीक है। As a result of the delay of the personnel department in filling vacancies due to labour turnover, एक lakh potential productive hours were lost. Underline करो एक लाख। ये क्या है? क्योंकि हमारी कंपनी का जो एचआर है बड़ा निकम्मा है, टाइम पे बंदों को रिप्लेस ही नहीं किया, जो छोड़ के चले गए चले गए, अब रिप्लेस नहीं किया, नए बंदे की हायरिंग नहीं करी, तो इससे क्या हुआ? एक लाख आवर्स का नुकसान हुआ है। कहने का मतलब एक लाख घंटे प्रोडक्शन हो सकता था, बट उनके डिले की वजह से एक लाख घंटे प्रोडक्शन नहीं हो पाया। अब देखो, जब एक लाख घंटे प्रोडक्शन नहीं हो पाया है तो फिर माल बना भी नहीं होगा एक लाख घंटों के बराबर, प्रोडक्शन हुआ नहीं ना। अच्छा, प्रोडक्शन नहीं हुआ तो सेल्स भी नहीं हो पाएगी। अच्छा, और सेल्स नहीं हुई तो जो कंट्रीब्यूशन कमाते वो नहीं कमाया होगा, तो नुकसान है। आगे बढ़ते हैं। The actual direct labour hours included, ध्यान दो, thirty thousand hours attributable to training new recruits, out of which half of the hours were unproductive. Underline करो वर्ड अनप्रोडक्टिव। क्या मतलब है अनप्रोडक्टिव का? अनप्रोडक्टिव का मतलब है पंद्रह हजार घंटे क्या है मेरे अनप्रोडक्टिव, यानी कि पंद्रह हजार घंटों के बराबर अगेन क्या हुआ है, प्रोडक्शन का लॉस हुआ है। तो एक लाख घंटे तो वो हो गया और पंद्रह ये हो गया, तो टोटल लॉस कितना हो गया, एक लाख पंद्रह हजार घंटे। अच्छा, यहां तक की इंफॉर्मेशन के बेस पे अगर मैं आपसे पूछूं कि पिछले साल डायरेक्ट लेबर आवर्स प्रोडक्टिव कितने थे, प्रोडक्टिव, तो क्या बोलोगे आप? भाई चार पैंतालीस टोटल था, जिनमें से तीस का आधा यानी पंद्रह हजार क्या थे अनप्रोडक्टिव, तो कुल मिला कितना आ गया ये चार लाख तीस हजार घंटे आ गया मेरा प्रोडक्टिव आवर्स, ठीक है। <coughs> अच्छा, अब मैं निकालूं जरा टोटल अनप्रोडक्टिव आवर्स, लिखो टोटल अनप्रोडक्टिव आवर्स कौन कौन से है भाई? एक लाख तो डिले की वजह से और पंद्रह ये वाले, यानी तीस का जो आधा ट्रेनिंग आवर्स का फिफ्टी परसेंट। तो कुल मिलाकर एक लाख पंद्रह हजार घंटे करंट ईयर में क्या हुआ है, नुकसान। ध्यान देना, ये इंफॉर्मेशन है प्रीवियस ईयर की और ये इंफॉर्मेशन करंट ईयर की। यहां तक सबको बात समझ में आ रही है? मैं आपसे पूछना चाहता हूं एक चीज, अब आप बताइए सोचकर, लास्ट ईयर लास्ट ईयर चार लाख तीस हजार घंटे काम करके, प्रोडक्शन करके कंपनी ने सोलह लाख साठ हजार छह सौ साठ का कंट्रीब्यूशन कमाया था। तो इन एक लाख पंद्रह हजार घंटों के बराबर ये कंपनी कितना कंट्रीब्यूशन कमाती, क्या निकाल सकते हैं हम? पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है। तो यहां पे लिख रहा हूं मैं कंट्रीब्यूशन लॉस्ट इन एक लाख पंद्रह हजार घंटे। देखो पिछले साल सोलह साठ छह सौ साठ कमाए चार लाख तीस हजार घंटे काम करके, तो डिवाइड करने में क्या आ जाएगा, एक घंटे में कितना कमाया, और गुना कर दूं एक पंद्रह से, कितना आ गया, एक पंद्रह में कितने कमाते। ये फिगर आ गई आपकी चार चवालीस एक तीस। इस क्वेश्चन के अंदर, ये क्वेश्चन मैं कैटेगरी बी में डालता हूं, इस क्वेश्चन के अंदर जो मेन बात है ना, जो मेन पॉइंट है बस यही है, ये निकालना ही मेन बात है बस। तो इस क्वेश्चन को कैटेगरी ए में डालो या कैटेगरी बी में डालो, आपकी मर्जी है। मेरी समझ से कैटेगरी बी में ये क्वेश्चन, क्योंकि ये पूरे का पूरा क्वेश्चन मुश्किल नहीं है, इसमें सिर्फ ये कंट्रीब्यूशन लॉस जो निकाला है एक लाख पंद्रह घंटों के बराबर, बस यही है इसके अंदर टिपिकल पॉइंट। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन को बढ़ते हैं। The cost incurred consequent on labour turnover revealed on analysis the following. भाई कुछ खर्चे भी हुए हैं। पहला खर्चा settlement cost due to leaving. होता क्या है, जब एम्प्लॉय कंपनी छोड़ के जाता है ना, तो उसे कभी ना कभी उसे कुछ ना कुछ पेमेंट एक्स्ट्रा करनी पड़ती है। जैसे कभी किसी एम्प्लॉय को कंपनी निकाले अगर, है ना, फायर कर दे, तो प्रोविजन क्या होता है नॉर्मली कि वन मंथ का नोटिस दो। लेकिन अगर वन मंथ का नोटिस देना नहीं चाहती है तो तरीका है वन मंथ की सैलरी बढ़ा दो उसको, कि ये ले सैलरी चलता बन। तो ये क्या है, वैसी सेटलमेंट कॉस्ट है। अच्छा, अगला क्या है, रिक्रूटमेंट कॉस्ट। इसमें क्या क्या आएगा, एडवर्टीजमेंट, इंटरव्यू पैनल वाला खर्चा। तीसरा है सिलेक्शन कॉस्ट, सेम चीज सिलेक्शन कॉस्ट। अगला ट्रेनिंग कॉस्ट, ट्रेन करने पे गलतियां करेगा, प्रोडक्शन डिफेक्टिव बनाएगा, रिपेयर करना पड़ेगा, समझ गए। आगे बढ़ते हैं। तो कुल मिलाकर ये चार भी क्या है मेरा प्रॉफिट लॉस्ट। आगे बोलता है question, assuming that the potential production lost as a consequence of labour turnover could have been sold, underline करो, could have been sold, could have been sold at prevailing prices, find the profit foregone last year on account of labour turnover. कुल मिलाकर ये क्या बोल रहा है कि जो घंटे हमने खोए हैं उसको हम अगर नहीं खोते तो प्रोडक्शन करते, प्रोडक्शन करते तो बेचते, और बेचते तो कंट्रीब्यूशन कमाते, वो नहीं कमा पाए। तो मैं निकाल रहा हूँ स्टेटमेंट शोइंग प्रॉफिट फॉरगॉन। एक तो मेरा क्या है कंट्रीब्यूशन लॉस्ट, चार चवालीस, चार चवालीस इकतीस, करेक्ट। इसके बाद है मेरा सेटलमेंट कॉस्ट, शॉर्ट में लिख दिया मैंने S four three eight two zero. इसके बाद है रिक्रूटमेंट कॉस्ट, ये भी क्या है, सब मेरे खर्चे तो हैं, छब्बीस सात सौ चालीस। फिर उसके बाद है सिलेक्शन कॉस्ट बारह सात सौ पचास। फिर उसके बाद है ट्रेनिंग कॉस्ट तीस हजार चार सौ नब्बे। सबको ऐड कर देता हूँ, कितना आ गया five five seven nine three zero. Total check कर लेना एक बार आप, ठीक निकाला टोटल। चलिए क्वेश्चन कंप्लीट हो गया आपका। कैटेगरी बी में डाल सकते हैं इस क्वेश्चन को आप मेरे हिसाब से। कैटेगरी ए आ रहा है तो भी कोई टेंशन की बात नहीं है, कोई परेशानी की बात नहीं है, धीरे धीरे कैटेगरी बी में आ जाएगा। क्वेश्चन कोई सा भी हो, करने के बाद खुद से सोचना आपको कैटेगरी ए में है, बी में है या सी में है। मेरे बोलने का वेट बिल्कुल नहीं करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए जी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री करते हैं। निकालो भाई क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री निकालो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, क्वेश्चन नंबर बत्तीस में क्या सीखे हम कि जो कंट्रीब्यूशन लॉस्ट होता है ना वही होता है प्रॉफिट फॉरगॉन, ठीक है ना। Contribution lost is over profit foregone. चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पढ़ते हैं। X Y Z limited wants to ascertain the profit lost, underline करो, फिर से क्या निकालना है मुझे, profit lost during the year thirteen fourteen due to increase labour turnover, ठीक है। For this purpose they have given you the following information. पहला point, training period of new recruit is fifty thousand hours, अच्छा, पचास हजार घंटों की ट्रेनिंग दी गई है। During this period their productivity is sixty percent of experience worker. जितना एक्सपीरियंस वाले बनाते उसका सिर्फ साठ परसेंट उन्होंने बनाया है। Time required by an experience worker is ten पर टेन आवर्स पर यूनिट। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि output, output by experience worker, output by experience worker कितना होता अगर ये फिफ्टी थाउजेंड आवर्स लॉस्ट नहीं हुए होते ट्रेनिंग के अंदर, लेबर टर्नओवर ना हुई होती, तो ये कितना है? टेन आवर्स पर यूनिट। तो अगर एक्सपीरियंस वाले बंदे बनाते ना इसको, तो वो बनाते पांच हजार यूनिट्स। ठीक है, यहां तक मामला। अगर एक्सपीरियंस वाले बंदे बनाते तो वो बनाते पांच हजार यूनिट्स, वो बनाते पांच हजार यूनिट्स। अच्छा जी, लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला है? देखो क्वेश्चन में क्या बोला है जी, जो नए बंदे हैं, जो न्यू रिक्रूट है, उन्होंने कितना बनाया? इसका सिक्सटी परसेंट। तो आउटपुट बाय न्यू रिक्रूट, तो फाइव थाउजेंड का उन्होंने कितना बनाया? सिर्फ सिक्सटी परसेंट, यानी कि थ्री थाउजेंड यूनिट्स उन्होंने बनाई है। तो मैं अगर आपसे पूछूं यूनिट्स लॉस्ट कितनी है, लॉस्ट, तो सिंपल है भाई, पांच हजार बनाते अगर एक्सपीरियंस होते तो, बिकॉज ऑफ लेबर टर्नओवर नए थे तो दो हजार यूनिट्स का नुकसान हुआ है। ऑल राइट, सिंपल है यहां तक मामला। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन को। कहता है twenty percent of output during the training period was defective. Logical लो बात, बनाए कितने? तीन हजार, इसका भी ट्वेंटी परसेंट क्या है? डिफेक्टिव, यानी ठीक से नहीं बनाया जी। Cost of rectification of a defective unit was twenty five rupees. तो जरा ध्यान दो, मैं निकाल रहा हूं cost of rectification, cost of rectification. तो भाई तीन हजार यूनिट्स का ट्वेंटी परसेंट डिफेक्टिव है, यानी छह सौ डिफेक्टिव है, और डिफेक्टिव को ठीक करने में लगा है पच्चीस रुपए पर यूनिट। तो कितना आ गया ये? छह सौ गुना पच्चीस, ये आ गया आपका पंद्रह हजार। तो ये क्या है मेरी रेक्टिफिकेशन कॉस्ट। ठीक है मामला यहां तक। आगे बढ़ते हैं, इंफॉर्मेशन नंबर तीन, productive potential hours lost due to delay in recruitment were एक लाख घंटे।
इस क्वेश्चन में भी क्या हुआ है, रिक्रूटमेंट करने में कंपनी लेट हो गई है। अब भाई कंपनी लेट हो गई है तो प्रोडक्शन हो नहीं पाएगा, तो कितने घंटे लॉस हुए, एक लाख घंटों का लॉस हुआ। तो यहाँ पे लिख रहा हूं मैं अब loss of output due to delay in recruitment, due to delay in recruitment. तो भाई एक लाख घंटे डिवाइड बाई एक घंटे में कितना बनेगा, टेन यूनिट्स। हम्म, यह है टेन यूनिट्स, हाँ टेन यूनिट्स पर आवर, सही ऑब्जर्वेशन, हम्म, लिखने में उल्टा हो गया। यह है टेन यूनिट्स पर आवर एक घंटे में। अच्छा यहां पर भी क्या होगा, टेन यूनिट्स पर आवर, तो दस हजार का नुकसान हुआ है। ठीक है यहां तक मामला। अच्छा जी, अब मैं अगर आपसे पूछूं टोटल यूनिट्स लॉस्ट कितनी है, तो भाई दो तो ये है और दस ये है, कुल मिलाकर बारह हजार यूनिट्स का हो गया लॉस। ठीक है मामला यहां तक। चलिए बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन में गिवन है सेलिंग प्राइस पर यूनिट है अस्सी, एक सौ अस्सी रुपए और पीवी रेशियो आपका ट्वेंटी परसेंट। तो क्या मैं कंट्रीब्यूशन पर यूनिट निकाल सकता हूं? फॉर्मूला क्या है, सेलिंग प्राइस गुना पीवी रेशियो। तो भाई एक सौ अस्सी का ट्वेंटी कितना आ गया, छत्तीस रुपए पर यूनिट। चेक कर लो एक बार आप, थर्टी सिक्स। ठीक है मामला। तो क्या निकाल सकते हैं यहां पर हम, contribution lost on twelve thousand units. तो देखो बारह हजार यूनिट्स को बना नहीं पाए और कंट्रीब्यूशन पर यूनिट है छत्तीस रुपए, तो ये आ गया चार लाख बत्तीस हजार। इस क्वेश्चन के अंदर भी ये कंट्रीब्यूशन लॉस निकालने वाला पॉइंट ही स्पेशल पॉइंट है, या कह लो पॉइंट टू रिमेंबर है। बाकी पूरा क्वेश्चन आसान है। तो मेरे हिसाब से क्वेश्चन भी कैटेगरी बी में आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन के अंदर। Given settlement cost of worker leaving the organisation कितना, एक तिरासी चार अस्सी, खर्चे में ऐड कर देंगे। अगला रिक्रूटमेंट कॉस्ट एक छप्पन तीन चालीस, खर्चे में ऐड कर देंगे। फिर अगला ट्रेनिंग कॉस्ट एक लाख तेरह हजार एक सौ अस्सी, खर्चे में ऐड कर देंगे। You are required to calculate profit lost by the company due to increase labour turnover during the year thirteen fourteen. तो आइए निकाल लेते हैं भाई, निकाल तो लिया, ये बना लेते हैं स्टेटमेंट। स्टेटमेंट showing profit foregone. तो ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से कैटेगरी बी के अंदर है। कंट्रीब्यूशन लॉस्ट कितना था? चार बत्तीस। अच्छा जी, रेक्टिफिकेशन कॉस्ट कितनी थी? पंद्रह हजार। सही बोल रहा हूँ ना, पंद्रह ही थी ना? हम्म, पंद्रह हजार। इसके बाद है सेटलमेंट कॉस्ट एक तिरासी चार सौ अस्सी। रिक्रूटमेंट कॉस्ट एक छप्पन तीन चालीस। और आखिरी में है ट्रेनिंग कॉस्ट एक तेरह एक अस्सी। और कोई बचा इसके अंदर? नहीं, सबको ऐड कर दो। यही हमारा प्रॉफिट फॉरगॉन, यानी कि लॉस हो गया बेसिकली हमारा, या कह रहे हैं हमारा खर्चा हो गया, कुछ भी कर लो आप, नुकसान है कुल मिलाकर अल्टीमेटली है। एग्जैक्ट नौ लाख रुपए आ रहा है। और जब भी एग्जाम में फिगर एग्जैक्ट आ जाए ना, समझ जाना आपका क्वेश्चन ठीक होने के चांसेस 99% है। तो क्वेश्चन नंबर 23 कंप्लीट हो गया आपका यहाँ पर। हाँ, इसको नोट तो कर लो। हम्म, लो जी नोट करो। लो जी, इस क्वेश्चन में कुछ नया पॉइंट अगर था तो वो सिर्फ और सिर्फ था कंट्रीब्यूशन लॉस निकालने वाला, बाकी इस क्वेश्चन के अंदर कुछ भी नया नहीं था। और उसमें मेन पॉइंट क्या था? टोटल यूनिट्स लॉस्ट को निकालना, जो निकालता ना बारह हजार, वही मेन पॉइंट था। नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं इसके बाद। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ करते हैं। और क्वेश्चन नंबर आठ करने से पहले बता दूं आपको, कैटेगरी ए वाला क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, यानी इस क्वेश्चन में कुछ नया सीखने को मिलेगा आपको। और जब इसको रिवाइज करेंगे आप तो लिख कर सॉल्व करेंगे, आंसर वेरीफाई नहीं करेंगे। चलिए पढ़े क्वेश्चन को। The present output details of a manufacturing department are as follows. Average output per week 48,000 units from 600 employees. Underline करो एवरेज आउटपुट पर वीक, अंडरलाइन करो वीक को।
क्या मतलब इसका? इसका मतलब है ऑन एन एवरेज 160 एम्प्लॉय मिलकर एक हफ्ते में, 160 एम्प्लॉय मिलकर एक हफ्ते में 48,000 यूनिट्स बनाते हैं। क्या मतलब है इसका? 160 एम्प्लॉय मिलकर एक हफ्ते में 48,000 यूनिट बनाते हैं। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि average output per week per employee, तो निकाल सकते हो क्या? Average output per week per employee, या कह लो पर एम्प्लॉय पर वीक, एक ही बात है। तो भाई 48,000 बनाते हैं, 160 एम्प्लॉय, तो कितना आ गया ये? ये आ गया 300 यूनिट। इसका मतलब है एक एम्प्लॉय एक हफ्ते में 300 यूनिट बनाता है ऑन एन एवरेज। आगे बढ़ते हैं। Saleable value of output, sales value कितनी है? 6 लाख, ठीक है। फिर गिवन है contribution made by output, contribution made by output toward fix expenses and profit. ये फालतू की बातें कर रहा है। कंट्रीब्यूशन के बाद लिखा हुआ है ना मेड बाय आउटपुट, काट दो, towards fix expense and profit काट दो, यानी कि कंट्रीब्यूशन वर्ड अपने आप में सफिशिएंट है। कंट्रीब्यूशन का मतलब ही ये होता है कि फिक्स एक्सपेंस को रिकवर करना है, प्रॉफिट कमाना है। कैसे, ध्यान दो जरा, ये एग्जांपल ले रहा हूं मैं समझाने के लिए आपको। देखो सेल्स मान लो 100 रुपए है, ठीक है ना, वेरिएबल कॉस्ट मान लो 60 रुपए है, तो कंट्रीब्यूशन क्या होगा? 40 रुपए। बताया था मैंने आपको, सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट होता है कंट्रीब्यूशन। माइनस कर दूं फिक्स कॉस्ट मान लो 30 रुपए है, तो प्रॉफिट कितना आ गया? 10 रुपए आ गया। तो ये क्वेश्चन मालूम है क्या बोल रहा है? ये क्वेश्चन कह रहा है कि contribution made, contribution made by output, contribution made by output towards fix cost and profit. Logic कर लो बात। ये कह रहा है कि कंट्रीब्यूशन इक्वल है फिक्स कॉस्ट प्लस प्रॉफिट के। वो तो हमें पता ही है ना यार, तभी तो हम बोलते हैं कंट्रीब्यूशन माइनस फिक्स कॉस्ट बराबर प्रॉफिट। इसने क्या बोला? Contribution equal to fix cost plus profit. तो प्रॉफिट बराबर क्या हो गया? कंट्रीब्यूशन माइनस फिक्स कॉस्ट। तो ये काम तो कर रहे हैं हम यहाँ पर। तो कुल मिलाकर अलग से बताने की जरूरत नहीं कि कंट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है, बट क्वेश्चन में कई बार ऐसी इंफॉर्मेशन आपको एडिशनल दी जाती है ताकि आप कंफ्यूज हो, क्वेश्चन गलत सॉल्व करें, नंबर कम मिले और फेल हो जाए। तो घबराना मत, क्वेश्चन इस तरीके की फालतू बातें, फालतू इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करेगा, आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है। अच्छा, ध्यान दो, ये मुझे पता है sales minus total variable cost equal to क्या होता है, कंट्रीब्यूशन, बताया था ना अभी। अच्छा, इस क्वेश्चन में आपको सेल्स दे रखी है छह लाख रुपए, टोटल वेरिएबल कॉस्ट, कंट्रीब्यूशन दे रखा है आपको दो चालीस। तो क्या लग रहा है आपको, आप क्या टोटल वेरिएबल कॉस्ट निकाल सकते हो? बिल्कुल आराम से। तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट बराबर हो जाएगा छह लाख माइनस दो चालीस, ये आ गया तीन साठ। अब आपके मन में सवाल आना चाहिए कि टोटल वेरिएबल कॉस्ट में आखिर है क्या। तो ध्यान देना, टोटल वेरिएबल कॉस्ट का मतलब होता है सारी वेरिएबल कॉस्ट। इसमें डीएमसी भी है, इसमें डीएलसी भी है और इसमें डीई भी है। क्या मतलब है डीएमसी का? डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट, डीएलसी मतलब डायरेक्ट लेबर कॉस्ट और डीई मतलब डायरेक्ट एक्सपेंस। तो कुल मिलाकर तीनों खर्चे इसमें अवेलेबल हैं। आगे बढ़ते हैं। The board of director plans to introduce more mechanism into the department at a capital cost of rupees एक लाख साठ हजार। अंडरलाइन करो कैपिटल कॉस्ट, अंडरलाइन करो कैपिटल कॉस्ट, यानी कि डायरेक्टर कुछ बड़ा करना चाहते हैं कंपनी के अंदर, और कितना पैसा खर्च करेंगे? एक लाख साठ हजार। The effect of this will be to reduce number of employees to one twenty. Underline करो, एम्प्लॉइज घटाकर कितने कर देंगे? 120। किसी के मन में आ रहा होगा ना 120 माइनस कर देंगे तो उसकी इंग्लिश कमजोर है। क्वेश्चन ने क्या बोला? The effect of this will be to reduce number of employees to, employees के बाद लिखा है टी ओ टू, मतलब टू का मतलब होता है तक, 160 से घटाकर 120 तक कर देंगे। अगर यहां लिखा होता बाई बी वाई बाई, तो इसका मतलब होता है 120 से घटाएंगे, बाई मतलब से, टू मतलब तक। तो the the effect of this will be to reduce the number of employees to 120, यानी नंबर ऑफ एम्प्लॉइज 160 से घटकर 120 रह जाएंगे। And increasing the output per individual employee by 60%। अब जरा ध्यान देना, पर एम्प्लॉय कितना आउटपुट है अभी? 300। एक एम्प्लॉय एक हफ्ते में 300 यूनिट ऑन एन एवरेज बढ़ा बनाता है। इसने क्या बोला, अगर वो मैकेनिज्म, अगर वो टेक्निक हम कंपनी में इंप्लीमेंट कर देंगे तो कंपनी का आउटपुट कितना बढ़ जाएगा? 60% बढ़ जाएगा। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि कितना बढ़ेगा, तो 300 में क्या ऐड करेंगे हम? 300 का 60%। तो मैं अगर आपसे बोलूं कि निकालो टोटल बजटेड या कह लो एक्सपेक्टेड आउटपुट, तो ध्यान देना जरा, एम्प्लॉय कितने हो जाएंगे? 120।
आउटपुट पर एम्प्लॉय कितना हो जाएगा? सिक्सटी परसेंट बढ़ जाएगा, यानी तीन सौ यूनिट प्लस तीन सौ का सिक्सटी परसेंट। इसका मतलब फ्यूचर के अंदर सत्तावन हजार छह सौ यूनिट्स बनाई जाएंगी। मैं क्या कर रहा हूं, सिर्फ क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन को पढ़कर उसको एनालाइज कर रहा हूं, उसे खोल रहा हूं। आगे बढ़ता हूं। To provide the necessary incentive to achieve the increase output. अब देखो वर्कर से अगर ज्यादा प्रोडक्शन करवाना है तो भाई फ्री में तो करेगा नहीं, वो, वो क्या बोलेगा, मुझे भी कुछ दो extra. The board intends to offer a 1% increase on the piece rate of rupees 1 per unit for every 2% increase in average individual output achieved. इस लाइन को खुद से पढ़ो और इसका मीनिंग निकालने की कोशिश करो। क्या कहना चाहता है यहां पर ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन क्या कहना चाहता है यहां पर? ये क्वेश्चन कहना चाहता है, ध्यान दो, present direct labour cost per unit कितनी है? प्रेजेंट डायरेक्ट लेबर कॉस्ट कितनी है पर यूनिट? रुपीज वन। फ्यूचर में क्या होगा? इसने बोला अगर आउटपुट बढ़ेगा दो परसेंट तो एक रुपया बढ़ेगा एक परसेंट, अगर आउटपुट बढ़ेगा दो परसेंट तो पीस रेट बढ़ेगा एक, एक परसेंट। ये क्या बेसिकली मेरा पीस रेट है क्योंकि ये मेरा पर यूनिट है। Alright, this is my per unit. ठीक है मामला। अच्छा, तो मुझे बताओ इस क्वेश्चन में आखिर आउटपुट बढ़ कितना रहा है? दो परसेंट, तीन परसेंट, पांच परसेंट, सौ परसेंट, कितना? तो भाई साहब इस क्वेश्चन में बढ़ रहा है आउटपुट साठ परसेंट डिवाइड बाई दो परसेंट। इसका मतलब क्या है? तीस परसेंट पीस रेट बढ़ेगा। समझ में आई वाली बात? आउटपुट बढ़ रहा है साठ परसेंट तो दो के बदले कितना बढ़ाएंगे? एक परसेंट, तो साठ के बदले तीस। देखो दो परसेंट आउटपुट के लिए बढ़ाएंगे पीस रेट एक परसेंट, तो साठ के लिए कितना? तीस परसेंट बढ़ाएंगे, यानी कि जो अभी एक रुपया है उसमें तीस परसेंट ऐड कर देंगे, तो फ्यूचर में कितना हो जाएगा ये? One point three zero per unit.
ठीक है जी मामला। अभी तक मैं सिर्फ क्वेश्चन को पढ़ के एनालाइज कर रहा हूं, आगे बढ़ते हैं। To sell the increase output it is it will be necessary to decrease the selling price by four percent. हमें सेलिंग प्राइस चार परसेंट कम करना पड़ेगा अगर हमें ज्यादा माल बेचना है तो। तो मैं पूछता हूं आपसे, बताओ प्रेजेंट सेलिंग प्राइस कितना है, सेलिंग प्राइस पर यूनिट कितना है? तो ध्यान दो, क्वेश्चन में ऊपर ही ऊपर मुझे सेलेबल वैल्यू बताई थी कितनी, छह लाख रुपए। क्वेश्चन ने मुझे ऊपर ही ऊपर अड़तालीस हजार यूनिट्स बताई थी कि ये छह लाख रुपए अड़तालीस हजार यूनिट्स को बेचकर आएगा। तो क्या इन दोनों इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके मैं present selling price per unit निकाल सकता हूं क्या? आंसर इज यस। तो छह lakh divide by forty eight thousand units, तो ये आपका है साढ़े बारह रुपए पर यूनिट। फ्यूचर में क्या होगा, future selling price per unit कितना कम होगा, चार परसेंट, तो साढ़े बारह का चार परसेंट माइनस कर दो, तो ये आ गया आपका बारह रुपए पर यूनिट। लो जी, ये आ गया मेरा फ्यूचर में होने वाला सेलिंग प्राइस। ठीक है जी मामला। अब पढ़ते हैं आगे। Calculate the extra weekly contribution, underline करो एक्स्ट्रा वीकली कंट्रीब्यूशन, मतलब मुझे क्या निकालना है, इंक्रीज इन कंट्रीब्यूशन कितना होगा ये नया मैकेनिज्म इंप्लीमेंट करने से। Resulting from the proposed change and evaluate for the board's information desirability of introducing the change. इस चेंज को इंप्लीमेंट करने की डिजायरेबिलिटी मतलब फायदा है कि नहीं है। तो आओ जरा, अब मैं कर रहा हूं क्वेश्चन को सॉल्व। अभी तक मैं क्या कर रहा था, क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन को पढ़ के उसे ब्रेक कर रहा था। अब जरा ध्यान देना, मुझे क्या निकालना है, एक्स्ट्रा कंट्रीब्यूशन। तो मैं बना रहा हूं statement showing extra weekly contribution, ये तो निकालना है मेरे को, एक्स्ट्रा वीकली कंट्रीब्यूशन। अच्छा कैसे निकलेगा, देखो सबसे पहले क्या होगा, हम लेस करेंगे फ्यूचर, सबसे पहले लेस नहीं, सबसे पहले लिखेंगे फ्यूचर सेल्स, भविष्य में कितनी सेल होगी, ठीक है ना। माइनस क्या करेंगे, माइनस करेंगे फ्यूचर में होने वाले डायरेक्ट लेबर कॉस्ट, क्यों, और क्या करेंगे माइनस फ्यूचर में होने वाले अदर वेरिएबल कॉस्ट। आपके मन में आ रहा होगा सर ये अदर वेरिएबल कॉस्ट कहां से आ गया, बताता हूं मैं आपको अभी। देखो ये आपको मालूम है सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है, कंट्रीब्यूशन। इस क्वेश्चन के अंदर वेरिएबल कॉस्ट का मतलब है, निकाला था आप यहां पर वेरिएबल कॉस्ट, ये देखो इस क्वेश्चन में वेरिएबल कॉस्ट का मतलब है DMC plus DLC plus DE. But पूरे क्वेश्चन को हमने पढ़ लिया, क्वेश्चन ने कहीं पर भी डीएमसी की बात नहीं करी और ना डीई की बात करी, यानी क्वेश्चन डीएमसी और डीई पर साइलेंट है। क्वेश्चन ने सिर्फ और सिर्फ डीएलसी की बात करी, जहां मुझे बताया गया कि अभी एक रुपए पर यूनिट है मेरा डायरेक्ट लेबर कॉस्ट और फ्यूचर में हो जाएगा एक रुपए तीस पैसे। इसका मतलब क्या हुआ, मेरे पास अदर वेरिएबल कॉस्ट भी तो है। अगर मुझे कंट्रीब्यूशन निकालना है तो sales minus DLC minus other variable cost. Other में क्या क्या है, डीएमसी प्लस डीई। अच्छा ये करने पे क्या आ जाएगा मेरे पास, सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट करने से मेरे पास क्या आ जाएगा कि फ्यूचर में कितना कंट्रीब्यूशन होगा, ये आ जाएगा मेरे पास। इसमें से माइनस करूंगा मैं प्रेजेंट कंट्रीब्यूशन, अभी कितना है, तो अभी कितना है भाई, अभी कितना क्वेश्चन में गिवन है वो तो दो लाख चालीस हजार। सबसे ऊपर पढ़ो contribution made by the output, तो हमें प्रेजेंट कंट्रीब्यूशन तो ऑलरेडी गिवन है, तो यहां पर हो जाएगा दो चालीस का माइनस, और डिफरेंस क्या आएगा फिर, यही होगा मेरा एक्स्ट्रा वीकली कंट्रीब्यूशन। तो कुल मिलाकर मेरे को ये तीन इंफॉर्मेशन चाहिए, मुझे सेल्स की इंफॉर्मेशन चाहिए, मुझे फ्यूचर का डीएलसी चाहिए, मुझे फ्यूचर का अदर वेरिएबल कॉस्ट चाहिए, ये आ जाएगा और मेरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। बताओ यहां तक बात समझ में आई कि नहीं आई, सोच लो इसके ऊपर। चलिए पढ़ते हैं ये आगे, हम्म बढ़े आगे। अच्छा फ्यूचर में कितनी सेल्स होगी, इसके लिए मुझे क्या चाहिए, फ्यूचर में कितनी यूनिट्स बिकेगी मल्टीप्लाइड बाय फ्यूचर में कितना सेलिंग प्राइस पर यूनिट होगा। तो आओ भाई, फ्यूचर में कितनी बिकेंगी, जितनी बनेगी, कितनी बनेगी, सत्तावन हजार छह सौ बनेगी, ठीक है। सेलिंग प्राइस क्या होगा, बारह रुपए होगा। तो भाई सत्तावन छह सौ गुना बारह, तो यहां पे लिखा मैंने सत्तावन छह सौ यूनिट्स गुना बारह, तो लो जी, एक इंफॉर्मेशन तो आपकी आ गई, मुझे चाहिए तीन इंफॉर्मेशन। इसके बाद फ्यूचर में डीएलसी क्या होगा, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट क्या होगी। तो अगेन फ्यूचर में कितनी बनेगी, तो फ्यूचर में बनेगी भाई सत्तावन हजार छह सौ यूनिट्स। भाई जो बन रही हो तो बिक्री है। फ्यूचर में डीएलसी क्या होगा, तो लो फ्यूचर में डीएलसी है आपका ये रहा एक रुपए तीस पैसे पर यूनिट, एक रुपए तीस पैसे पर यूनिट। तो लो भाई एक रुपए तीस पैसे पर यूनिट, तो सत्तावन छह सौ गुना एक रुपए तीस पैसे, तो ये आ गया मेरा seven four eight eight zero. दूसरी इंफॉर्मेशन भी आ गई। अब चाहिए मुझे बस आखिरी इंफॉर्मेशन, और वो इंफॉर्मेशन क्या है कि फ्यूचर में मेरी टोटल अदर वेरिएबल कॉस्ट कितनी होगी। तो फ्यूचर में बनेगा कितना, फ्यूचर में बनेगा सत्तावन हजार छह सौ। ये बात तो कंफर्म है। कोई डाउट? कोई डाउट? सोच लो यहां तक। मुझे फ्यूचर में अदर वेरिएबल कॉस्ट दिखानी है, सत्तावन छह सौ बनेगी कंफर्म उसके ऊपर। अब मुझे क्या चाहिए, other variable cost per unit किसकी, फ्यूचर की। मुझे चाहिए अदर वेरिएबल कॉस्ट किसकी, फ्यूचर की। अच्छा, फ्यूचर की अदर वेरिएबल कॉस्ट के लिए मुझे क्या चाहिए, प्रेजेंट की other variable cost per unit, present की other variable cost per unit. इस पूरे क्वेश्चन के अंदर ऐसा ही हुआ है। हमने क्या निकाला, प्रेजेंट डीएलसी, फिर क्या निकाला, फ्यूचर डीएलसी। हमने क्या निकाला, present selling price per unit, फिर क्या निकाला, future selling price per unit. तो आइए वर्किंग नोट नंबर वन, मैं निकाल रहा हूं calculation of present other variable cost per unit, present other variable cost per unit. सबसे पहले निकालता हूं मैं टोटल वेरिएबल कॉस्ट, वो हालांकि निकाल रखा है मैंने, मैं दिखाऊंगा आपको। ये रहा तीन साठ, तीन साठ क्या है मेरा टोटल वेरिएबल कॉस्ट। आइए लिखता हूं मैं इसको, टोटल वेरिएबल कॉस्ट है मेरा तीन साठ। कैसे निकाला मैंने, सेल्स माइनस कंट्रीब्यूशन।
रुको, ये देखो, देखो सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है? कंट्रीब्यूशन। मुझे सेल्स गिवन है, कंट्रीब्यूशन गिवन है, तो क्या निकाल लूंगा मैं? टोटल वेरिएबल कॉस्ट। अच्छा, इस टोटल वेरिएबल कॉस्ट में से क्या करूं माइनस, क्या करूं? टोटल डीएलसी, क्या करूंगा माइनस? टोटल डीएलसी, यानी टोटल डीएलसी। तो बताओ मुझे एट प्रेजेंट, ये प्रेजेंट की है भाई, सब कुछ प्रेजेंट क्या है फिलहाल, क्योंकि मैं क्या निकाल रहा हूं अभी? Present other variable cost. Total DLC कितनी है एट प्रेजेंट? अभी बननी कितनी यूनिट्स? अड़तालीस हजार यूनिट्स बन रही हैं अभी एट प्रेजेंट। अभी क्या है प्रेजेंट डीएलसी पर यूनिट? एक रुपए पर यूनिट। क्वेश्चन में गिवन है, कितना आ गया ये? ये आ गया अड़तालीस हजार। निकाल दो भाई डिफरेंस, तो तीन साठ माइनस अड़तालीस, ये क्या हो गया मेरा? तीन बारह। तीन बारह क्या है मेरा? Total other variable cost, other variable cost है ये। अच्छा, अब मुझे निकालना है, ध्यान दो, other variable cost per unit, ध्यान देना जरा। टोटल कितना है? तीन बारह, डिवाइड बाय क्या करूंगा मैं? नंबर ऑफ यूनिट्स। तो बताओ मुझे प्रेजेंट में नंबर ऑफ यूनिट्स कितनी है? अड़तालीस हजार। तो भाई तीन बारह बटा अड़तालीस, तो आपकी प्रेजेंट, आपकी प्रेजेंट अदर वेरिएबल कॉस्ट कितनी हो गई? छह पचास, six point five zero per unit. यहां तक पहुंचो पहले, आ रही बात समझ कि आपकी present other variable cost per unit है साढ़े छह रुपए। साढ़े छह रुपए। अच्छा, फ्यूचर में क्या होगी? क्या पूरे क्वेश्चन के अंदर अदर वेरिएबल कॉस्ट के बारे में क्वेश्चन ने कुछ ही बोला? कोई चेंज होने वाला उसके अंदर, प्लस माइनस कुछ होने वाला है? क्वेश्चन ने कुछ नहीं बोला। इसका मतलब क्या है? जो प्रेजेंट है वही क्या रहेगी फ्यूचर। तो साढ़े छह से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आ गया मेरा three seven double four zero zero. निकाल लेते हैं भैया, तीनों इन्फॉर्मेशन आ गई मेरे पास। हम्म, ये हो गया दो इकतालीस नौ सौ बीस और एक्स्ट्रा वीकली कंट्रीब्यूशन आ गया उन्नीस सौ बीस। यहां तक मामला ओके। क्वेश्चन अभी बाकी है, रुक जाओ।
यहां तक मामला हो गया जी। अच्छा आओ, क्वेश्चन क्या पूछा था मुझसे? इवेल्युएट। तो लो भाई मैं क्या कर रहा हूं, इवेल्युएशन, और मैं क्या बोल रहा हूं, board of directors should implement the new mechanism, implement the new mechanism since it would result in, it would result in extra contribution of rupees 1920। लो जी, अब जाके क्वेश्चन इज कंप्लीट। क्या समझे? कंपनी को नया प्रपोजल इंप्लीमेंट करना चाहिए। इस क्वेश्चन को मैंने कैटेगरी है खुद से बोला था, समझ में आ गया क्यों बोला कैटेगरी है। अच्छा, इस क्वेश्चन में ना एक डाउट आता है बच्चे के मन में, और वो डाउट क्या है कि सर ये जो कैपिटल कॉस्ट दे रखी है 1,60,000 रुपए, इसे आपने माइनस क्यों नहीं किया? सर ये जो कैपिटल कॉस्ट दे रखी है 1,60,000 रुपए, इसे आपने माइनस क्यों नहीं किया? तो सुनो इसका जवाब। पहले तो यह है कैपिटल कॉस्ट, यानी कि या तो मशीन खरीदी है, या कोई बिल्डिंग खरीदी है, या कोई फर्नीचर खरीदा है। एग्जाम्पल के लिए कैपिटल कॉस्ट क्या होती है मेरी? बिल्डिंग, फर्नीचर, मशीन। तो कभी भी ना बिल्डिंग बिल्डिंग का पूरा खर्चा माइनस नहीं होता है, बिल्डिंग का सिर्फ डेप्रिसिएशन माइनस होता है। तो अगर मैं मान लूं कि ये कैपिटल कॉस्ट बिल्डिंग है, ऐसे मान लिया मैंने, तो यहां मुझे माइनस करना है बिल्डिंग का डेप्रिसिएशन। बट सवाल यह है इस क्वेश्चन के अंदर कैपिटल कॉस्ट का डेप्रिसिएशन कितना है ये बताया नहीं गया, इसलिए मैं इसे माइनस भी नहीं कर सकता हूं। समझ में आई जी बात? चलिए आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में यही डाउट बच्चों को नॉर्मली आता है, जो आपको अब नहीं आएगा, बिकॉज ये डाउट मैंने पहले ही क्लैरिफाई कर दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं जी, करते हैं कॉन्सेप्ट। तो कॉन्सेप्ट कहां लिखेंगे आप? कॉन्सेप्ट रजिस्टर के अंदर लिखेंगे। तो खोल लो अपना कॉन्सेप्ट रजिस्टर और लिखो कॉन्सेप्ट।
कॉन्सेप्ट है आपका फैक्ट्री एक्ट, कॉन्सेप्ट है आपका फैक्ट्री एक्ट 1948, फैक्ट्री एक्ट 1948। ये कैसा कॉन्सेप्ट है? तो लिखो, according to factory act 1948, a worker is paid overtime if he works for he works for more than 9 hours in a day, more than 9 hours in a day, or if he works for more than more than 48 hours in a week. अभी और लिखो, overtime is paid at double the normal rate of wages, double the normal rate of wages. इसको नोट कर लो आप, फिर मैं आपको बताता हूं कि इस कॉन्सेप्ट में आखिर क्या बात है। नोट कर लो इसको आप। आपके मन में आ रहा होगा सर ओवरटाइम वाला कॉन्सेप्ट तो आपने ऑलरेडी बता दिया है, फिर ये क्या है? ध्यान देना, सबका हो गया नोट, ध्यान दो। ओवरटाइम का मतलब तो पता ही है आपको, working beyond the normal working time. अगर 9 से 5 की जॉब है तो 9 से पहले या 5 के बाद काम करना पड़ा, उसको बोलते हैं ओवरटाइम। कभी संडे के दिन काम करना पड़ा, होली दिवाली त्योहार पे काम करना पड़ा, उसको बोलते हैं ओवरटाइम। ठीक है। अच्छा, ओवरटाइम कितने घंटे का है और ओवरटाइम में कितना वेज रेट पे करेंगे, इन बातों को डिसाइड करने की पूरी आजादी कंपनी के पास है। यानी अगर मेरा वर्कर मेरी कंपनी में ओवरटाइम कर रहा है तो उसका ओवरटाइम मैं कैसे कैलकुलेट करूंगा ये मैं देखूंगा, और ओवरटाइम में क्या वेज रेट पे करूंगा ये मैं देखूंगा, ये मेरी मर्जी है। एग्जाम्पल के लिए मेरा एक वर्कर है, नॉर्मल टाइम है नौ से पांच, ठीक है, ये मैं सेल्फ डिसाइड कर रहा हूं। मेरा एक वर्कर है मिस्टर ए मान लो, नॉर्मल टाइम है नौ से पांच, उसको मैंने बोला बेटा शाम में ना आज तू आठ बजे जाएगा, सारा काम निपटा कर। कितने बजे? आठ बजे। तो बताओ जरा उसने कितना एक्स्ट्रा काम किया। मेरे शब्दों पे ध्यान देना, शब्द बड़े इंपॉर्टेंट है यहां पर। एक्स्ट्रा, आप बोलोगे तीन घंटे काम किया, करेक्ट, आप बोलोगे तीन घंटे काम किया। अब मैं पूछ रहा हूं आपसे, बताओ इसने ओवर टाइम कितना किया, ओवर टाइम आवर्स क्या है इसके, ओवर टाइम आवर्स इसने कितने घंटे ओवर टाइम किया। आप बोलोगे सर ये सवाल कैसा है आपका, तीन घंटे से एक्स्ट्रा काम किया तो तीन घंटे ओवर टाइम हुआ। आप मुझे बोल रहे हो कि सर ओवर टाइम भी तीन घंटे होगा, तो लो सुनो मेरा जवाब, जरूरी नहीं कि ऐसा हो। क्यों? मेरी मर्जी, मैं चाहे ये करूं मैं चाहे वो करूं, मेरी मर्जी। मैंने वर्कर को बोला बेटा आज तू आठ बजे काम करके जाएगा और मैं तेरे को दो घंटे का ओवर टाइम पे करूंगा। वर्कर तुरंत मुझे बोला सर काम करवा रहे हो एक्स्ट्रा तीन घंटे, ओवर टाइम सिर्फ दो घंटे का पे करोगे, इसका क्या मतलब, ऐसा क्यों? मैं बोलूंगा मेरे प्यारे बेटे पप्पू, जब तुझे नौकरी पर रखा था ना मैंने बेटा, तो तुझे मैंने बोला था कि कभी ऐसा हो सकता है कि तुझे एक घंटे एक्स्ट्रा बैठ के काम करना पड़े, तो कोई दिक्कत तो नहीं है तेरे को, कर लेगा ना, एक्स्ट्रा पेमेंट दे दूंगा उसके लिए मैं तेरे को। तो बेटा पप्पू तूने क्या बोला था, तूने बोला था यस सर, कभी अगर कोई एक्स्ट्रा काम हुआ एक घंटे रुक के मैं कर दूंगा, यस सर कोई दिक्कत नहीं, बिना सैलरी कर दूंगा, यस सर। तो मेरे प्यारे बेटे पप्पू याद करो उस बेटे, एक घंटा वो है एक्स्ट्रा टाइम, समझ गया? तो दो घंटे क्या है बेटा, ओवर टाइम। तो पप्पू क्या बोलेगा, सर आपने मुझे याद दिला दिया, यस ओवर टाइम मेरा दो ही घंटे का है, ओके। फिर पप्पू ने मुझसे पूछा मेरा ओवर टाइम वेज रेट क्या होगा। पप्पू ने मुझसे पूछा कि मेरा ओवर टाइम वेज रेट क्या होगा, तो मैंने बोला भाई देख पप्पू, तेरा नॉर्मल वेज रेट है मान ले दस रुपए घंटा, है ना, दस रुपए पर आवर, ये मेरा, ये तेरा नॉर्मल वेज रेट है। तो मैंने पप्पू को बोला देख भाई पप्पू, शाम के टाइम ना तो मैं तुझे ओवर टाइम वेज रेट जो दूंगा ना वो दूंगा मैं तेरे को, चल पंद्रह रुपए ले ले, पंद्रह रुपए पर आवर। क्या बोला पप्पू, यस और नो? पप्पू बोलेगा यस। हो गई बात। अगर पप्पू शाम में दो घंटे एक्स्ट्रा काम, दो घंटे ओवर टाइम करेगा तो मैं उसे दो घंटे गुना पंद्रह, तीस रुपए एक्स्ट्रा दूंगा। आ रही है बात समझ में? यह तरीका है सेल्फ डिसाइड करने का कि कितने घंटे वर्कर ने ओवर टाइम किया और मैं क्या उसे वेज रेट दूंगा। बट ध्यान देना, फैक्ट्री एक्ट ने भी कुछ बोला है, कई बार क्या करते हैं कंपनियां, वो खुद डिसाइड नहीं करती, वो बोलती है यार क्यों पछड़े में पड़ो, अगर खुद डिसाइड करोगे ना तो इंप्लॉय से बहस करनी पड़ेगी। देखो आज तो मान गया है वो कि ओवर टाइम दो घंटे का है, मगर तकलीफ रहेगी ना उसको मन ही मन के अंदर, मन में सोचेगा ना वो कि काम तो कराया तीन घंटे और पेमेंट सिर्फ दो घंटे की कर रहे हैं, सोचेगा ना मन के अंदर। तो मैंने कहा यार इस लफड़े से दूर हटो, एक काम करो, जो फैक्ट्री एक्ट ने बोला है ना उसको फॉलो कर लेते हैं। तो कल को पप्पू बोलेगा ना कुछ भी बात कि यार फैक्ट्री एक्ट में लिखा हुआ था, बोलेगा सरकार ने लिखा भाई, जा सरकार से बहस कर ले, जा सरकार से बहस कर ले। अच्छा, तो फैक्ट्री एक्ट में देखो क्या बोला गया, फैक्ट्री एक्ट में बोला गया ओवर टाइम निकालेंगे दो तरीकों से, एक डेली बेसिस पर और एक वीकली बेसिस पर। अगर डेली बेसिस पे निकाल रहे हैं ओवर टाइम और नौ घंटे से ज्यादा काम किया तो नौ घंटे से ऊपर जितना भी काम किया उसको मानेंगे ओवर टाइम। एग्जाम्पल के लिए मेरे वाले सेम एग्जाम्पल के अंदर जहां पर वर्कर नौ से पांच का नॉर्मल टाइम है, मैंने बोला प्यारे बेटे पप्पू शाम को आठ बजे जाना है, तो मुझे बताओ एज पर फैक्ट्री एक्ट कितना ओवर टाइम होगा, ओवर टाइम आवर्स कितने होंगे? तो आप बोलोगे सर नौ से पांच तो आठ ही घंटे होते हैं और फैक्ट्री एक्ट बोलता है कि नौ घंटे से ऊपर होगा ओवर टाइम, तो सर ओवर टाइम तो दो ही घंटे का होगा, ओवर टाइम दो ही घंटे का होगा। बताओ सही बोला फैक्ट्री एक्ट? सही बोला फैक्ट्री एक्ट। उसने ये नहीं बोला कि नॉर्मल आठ घंटे से ऊपर होगा, साढ़े आठ घंटे से ऊपर होगा, नौ घंटे से ऊपर होगा। अगर किसी भी दिन नौ घंटे से ज्यादा काम किया तो जितना भी ज्यादा काम किया उसको मैं ओवर टाइम मानूंगा। किसने बोला? फैक्ट्री एक्ट ने बोला। तो जैसे ही मैं फैक्ट्री एक्ट दिखा दूंगा मेरे प्यारे पप्पू को, मुझसे बहस करना वो छोड़ देगा। बोलेगा यार सरकार ने बोला हुआ है, देख ले, सरकार से बहस कर ले, चला जा गवर्नमेंट से जाके मिल ले, चेंज करवा ले फैक्ट्री एक्ट, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो मेरी टेंशन खत्म हो गई। अच्छा, अब बात करता हूं ओवर टाइम वेज रेट की। ओवर टाइम वेज रेट की तो भाई फैक्ट्री एक्ट ने बोला, देखो मैंने तो क्या करा था यहां पर दस रुपए नॉर्मल रेट था उसका, मैंने कहा पंद्रह दूंगा, मगर फैक्ट्री एक्ट ने बोल दिया है कि अगर आप फैक्ट्री एक्ट को फॉलो करते हो तो आपको दुगना देना पड़ेगा, double the normal rate of wages, यानी दस के बदले कितना देना पड़ेगा आपको, बीस रुपए घंटा ओवर टाइम में। आगे बात समझ, यह है आपका फैक्ट्री एक्ट, यह है आपका फैक्ट्री एक्ट। तो आइए मेरे वाले एग्जाम्पल के अंदर जरा ध्यान दीजिए, मेरे वाले इस एग्जाम्पल के अंदर एज पर फैक्ट्री एक्ट निकालो जरा कितनी पेमेंट करनी है पप्पू को। तो ध्यान दो, ध्यान दो, टोटल कितनी पेमेंट करनी है पप्पू को, तो ध्यान देना, आठ घंटे काम किया नॉर्मल, इसके मिलेंगे दस रुपए घंटा, है ना। फिर अगला एक घंटा क्या मिलेगा इस पे, ओवर टाइम ना भाई, फैक्ट्री एक्ट बोलता है ओवर टाइम का मतलब है नौ घंटे से ज्यादा, तो आठ के बाद जो दसवां नौवां घंटा है उसमें क्या मिलेगा, दस रुपए घंटा। अच्छा, नौ से ऊपर कितने हैं, तो नौ से ऊपर है दो घंटे, तो इस दो घंटे मिलेगा आपको बीस रुपए घंटा।
ठीक है, कितना आ गया ये? तो भाई आठ गुना दस अस्सी, एक गुना दस दस, दो गुना बीस चालीस, तो ये आ गया आपका आठ और एक नौ, नौ और चार तेरह, वन, एक सौ तीस रुपए, वन थर्टी। आ रही है बात समझ में? ये निकाला मैंने total wages as per factory act. अच्छा, अब जरा ध्यान दो, ध्यान दो, ध्यान दो, ध्यान दो, ध्यान दो। टोटल वेजेस को निकालने का एक और तरीका है फैक्ट्री एक्ट के अंदर, और वो तरीका क्या है, ध्यान दो जरा। टोटल वेजेस बराबर, ध्यान दो, ब्रैकेट स्टार्ट, नॉर्मल टाइम काम किया आठ घंटे, ठीक है ना, एक्स्ट्रा काम किया एक घंटा, ठीक है ना, ओवर टाइम काम किया दो घंटा। अब जरा ध्यान दो, ये खास है दो घंटा, तो एक तरीका और है कि इस दो घंटे को दुगना कर दो और गुना कर दो नॉर्मल रेट से। क्या मतलब है इसका, ध्यान दो। मैंने क्या करा, यहां पर रेट दुगना किया था, यहां पे टाइम दुगना कर दिया, ओवर टाइम वाला। समझो इस बात को। पहले वाले एग्जाम्पल के अंदर मैंने रेट दुगना किया था, अब इसमें मैंने टाइम दुगना कर दिया। ये क्या कहलाता है मेरा नॉर्मल टाइम, ये क्या कहलाता है मेरा एक्स्ट्रा टाइम, और ये क्या कहलाता है मेरा, ये कहलाता है मेरा इक्विवेलेंट ओवर टाइम। निकालो आंसर, आठ और एक नौ, नौ और चार तेरह, कितना आ गया, एक सौ तीस ही आ रहा है जी। तो कुल मिला के चाहे मैं ऐसे निकालूं चाहे मैं ऐसे निकालूं, आंसर मेरा सेम आने वाला है। क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त मैं इस मेथड को फॉलो करूंगा, बिकॉज इंस्टीट्यूट ने इसी मेथड को फॉलो किया है, जहां पर उसने रेट को दुगना करने के बजाय ओवर टाइम आवर्स को दुगना कर दिया। तो बात तो एक ही है ना। देखो यहां पर मैंने आवर्स दुगने कर दिए, रेट सेम रखा, यहां पे मैंने आवर्स दुगने नहीं करे, रेट दुगने कर दिया, तो बात तो कुल मिला के वही है। अल्टीमेटली आंसर मेरा सेम आएगा दोनों केस के अंदर। तो ये हो गया जी कॉन्सेप्ट। तो ये है हमारा फैक्ट्री एक्ट 1948। तो अगर आप चाहो तो इस एग्जाम्पल को नोट कर लो, फिर करते हैं इसके ऊपर एक क्वेश्चन, और <laughs> क्वेश्चन नंबर करेंगे 19। क्वेश्चन नंबर 19, चलो पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 को। It is seen from the job card for repair of a customer's equipment that a total of 154 hours have been put in as detailed below. तीन वर्कर हैं, worker A, worker B, worker C. ध्यान देना, हेडिंग के अंदर ही मुझे वर्कर ए, बी और सी की पेमेंट गिवन है। ध्यान दो, देखो मैं क्या निकाल रहा हूं, normal wage rate per hour. Worker A क्या बोला, worker A paid rupees two hundred per day of eight hours. दो सौ रुपया पे करते हैं आठ घंटे काम करे तो, तो पर आवर क्या रेट है जी, दो सौ बटा आठ, पच्चीस रुपए। अच्छा B, worker B paid at rupees hundred per day of eight hours, तो इसे हंड्रेड पे करते हैं आठ घंटे काम करने पर, कितना हो गया ये, साढ़े बारह। वर्कर सी तीन सौ पे करते हैं आठ घंटे काम करने पर, तो तीन सौ बटा आठ कितना हो गया ये, साढ़े सैंतीस। क्या निकाल ली मैंने, वेज रेट, जो मुझे क्वेश्चन के अंदर बताइए, ये क्या है मेरी नॉर्मल वेज रेट। आइए अब पढ़ते हैं आगे क्वेश्चन को, ध्यान देना जरा। कहता है Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and total. हर दिन किस वर्कर ने कितना कितना काम किया, कितने कितने घंटे काम किया, हमें दिया हुआ है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। In terms of an award in a labour conciliation the worker are to be paid dearness allowance. क्या होता है डियरनेस allowance? क्या होता है डियरनेस allowance? महंगाई भत्ता। डियरनेस allowance क्या होता है? महंगाई भत्ता। तो इस क्वेश्चन के अंदर आपको नॉर्मल वेज रेट के अलावा और क्या पे करना है? डियरनेस allowance. और डियरनेस allowance पे करना है, यानी कि बेसिक वेज रेट मैंने निकाला अभी, ए का अलग, बी का अलग, सी का अलग। आइए अब चेक करते हैं क्या इनका डियरनेस allowance. तो गिवन है मेरे को dearness allowance on the basis of cost of living index figures relating to each month which work out as 968 for the relevant month. Okay, जरा ध्यान देना, डीए की बात करता हूं तो कह रहा है डीए में एक महीने में कितना पेमेंट किया, नौ सौ अड़सठ रुपए का, nine, nine hundred sixty eight rupees का। The dearness allowance is payable to all workers irrespective of wage rate if they are present or are on leave with wages on all working days. देखो डीए पे करना पड़ेगा, डीए पे होगा आपका चाहे वो प्रेजेंट है या नहीं है, irrespective their wage rate. Okay, आओ आगे बढ़ते हैं। Sunday is a weekly holiday. Sunday क्या रहती है, छुट्टी रहती है। And each worker has to work for 8 hours on all week days. Underline करो 8 आवर्स, अंडरलाइन करो 8 आवर्स ऑन ऑल वीक डेज। क्या है ये? ये है normal time. Okay, and 4 hours on Saturday. शनिवार के दिन 4 घंटे काम करना है, बाकी दिन 8 घंटे काम करना है daily. What is this? Normal time. The workers are however paid full wages for Saturday, 8 hours for 4 hours worked. क्या मतलब है इसका? क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है कि शनिवार के दिन वर्कर काम तो सिर्फ 4 घंटे ही करेगा, मगर उसको पेमेंट दी जाएगी 8 घंटे की। यानी सैटरडे हमारा हाफ डे है, काम करो हाफ डे का, पेमेंट ले जाओ फुल डे की। ये मतलब हुआ। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। Workers are paid over time according to Factories Act 1948। कर दो इसे अंडरलाइन, पूरी की पूरी लाइन को। यही लाइन इस क्वेश्चन में डिफरेंट है, जिसकी वजह से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये क्वेश्चन कैटेगरी ए बी सी किसमें आएगा? तो कैटेगरी, इसको आप कैटेगरी ए या बी किसी में भी डालो, डिपेंडिंग अपॉन आपको कैसा लगता है। अभी क्वेश्चन कर रहे हैं अपन। तो workers are paid over time according to Factories Act 1948 excluding holidays. The total number of hours work out to be 176 in the relevant month. ध्यान दो जरा, पूरे महीने में 968 का ओवर टाइम पे किया और पूरे महीने में 176 आवर्स का टाइम है, तो क्या निकाल सकता हूं पर आर डीए कितना आ गया? 5.5 रुपए। इसका मतलब क्या है? वर्कर ए को बेसिक भी मिलेगा, डीए भी मिलेगा। वर्कर बी को बेसिक भी मिलेगा, डीए भी मिलेगा। वर्कर सी को बेसिक भी मिलेगा, डीए भी मिलेगा। तो कुल मिलाकर डीए सबको मिलेगा इन शॉर्ट। आगे बढ़ते हैं। The company's contribution to PF यानी provident fund and employee state insurance premium are absorbed into overheads. Company भी पीएफ में कंट्रीब्यूट करती है और आपका ईएसआई में कंट्रीब्यूट करती है। ये सारे का सारा खर्चा कहां पे लिया जाता है? ओवरहेड्स में लिया जाता है। मतलब क्या है इसका? आपको मैंने बताया था कंपनी एम्प्लॉयर अपनी जेब से पैसा निकालकर एम्प्लॉय के नाम पर जमा करवाता है एम्प्लॉय के अकाउंट में। तो इस क्वेश्चन में खास बोला गया है कि वो वाला खर्चा डीएलसी नहीं है, वो वाला खर्चा डायरेक्ट लेबर कॉस्ट नहीं है, वो वाला खर्चा क्या है? ओवरहेड। ये कंपनी की पॉलिसी है। भाई किसी खर्चे को मैं डीएलसी नहीं ओवरहेड मानूंगा, मैंने डिसाइड कर दिया, बात खत्म।
आई बात समझ में? सबसे बड़ी बात, इस क्वेश्चन में ये लाइन गिवन है, इस लाइन का बहुत मीनिंग अच्छा है, और वो मीनिंग क्या है कि जो भी इंप्लॉयर कंट्रीब्यूट करेगा पीएफ के लिए और ईएसआई के लिए, हम उसे लेबर कॉस्ट में ऐड करते थे। बट इस क्वेश्चन के अंदर जो भी कंट्रीब्यूट करेगा कंपनी पीएफ में और ईएसआई में, उसे डायरेक्ट लेबर कॉस्ट में ऐड नहीं करेंगे, उसे ओवरहेड में ऐड करेंगे। मीनिंग तो बहुत अच्छा है, मगर मजे की बात ये लाइन इस क्वेश्चन में इररिलेवेंट है। क्यों? क्यों? कितना पीएफ कंट्रीब्यूशन है क्वेश्चन में नहीं दिया गया, कितना ईएसआई कंट्रीब्यूशन है क्वेश्चन में नहीं दिया गया। अरे भाई, जब तुमने क्वेश्चन के अंदर पीएफ की फिगर ही नहीं बताई तो उसे कहां जोड़ेंगे, इसे बताने से क्या फायदा हो गया भाई? अगर मुझे यही नहीं पता कि पीएफ में कंपनी दे कितना रही है तो जोड़ने की बात तो खत्म ही हो गई ना। मैं चाहकर भी जोड़ नहीं सकता हूं क्योंकि मेरे को फिगर ही नहीं पता। <coughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। कहता है work out the wages payable to each worker, work out the wages payable to each worker. आइए अब करते हैं क्वेश्चन को, और जैसा कि मैंने बताया था मैं निकालूंगा इक्विवेलेंट आवर्स, अभी समझ जाओगे आप। तो लिखता हूं मैं statement showing equivalent hours for A. Method number two का इस्तेमाल करूंगा। देखो इसको, इस कैलकुलेशन को, ये जो निकाला है मैंने आठ घंटे प्लस एक घंटा प्लस दो गुना दो, इसको टेक्निकल शब्दों में कहते हैं इक्विवेलेंट आवर्स, ये कहते हैं इसको इक्विवेलेंट आवर्स, ठीक है ना। चलिए वर्कर ए की बात करते हैं जी। वर्कर ए, तो क्वेश्चन में गिवन है मुझे वर्कर ए ने, बी ने और सी ने कितने कितने घंटे काम किया। ध्यान दो, यहां पे लिख रहा हूं मैं डेज, तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और टोटल। मैंने शॉर्ट में लिख दिया, फुल फॉर्म लिखते रहना आप। अच्छा ध्यान दो जरा, कितने घंटे काम किया है, तो मंडे काम किया साढ़े दस घंटे, ट्यूसडे काम किया आठ घंटे, वेडनेसडे काम किया साढ़े दस घंटे, थर्सडे काम किया साढ़े नौ घंटे, फ्राइडे काम किया साढ़े दस घंटे, सैटरडे काम ही नहीं किया, टोटल काम किया उनचास घंटे। ठीक है, अब जरा ध्यान देना, एक होगा इसके अंदर नॉर्मल टाइम, नॉर्मल टाइम कितने घंटे काम किया, एक होगा इसके अंदर एक्स्ट्रा टाइम और एक होगा इसके अंदर ओवर टाइम।
और ध्यान देना जरा, खास बात, normal time plus extra plus over time, इन तीनों को जोड़कर आएगा मेरा इक्विवेलेंट आवर्स। क्या आएगा? इक्विवेलेंट आवर्स। आइए मंडे की बात करते हैं। यहां तक नोट कर लो करना है तो, क्योंकि अब मेन बात है, अगर एक भी एंट्री आप समझ गए पूरे का पूरा क्वेश्चन निपटा दोगे आप। ये क्वेश्चन कैटेगरी बी में आ जाएगा। देखो साढ़े दस घंटे काम किया है और कंपनी फॉलो करती है फैक्ट्री एक्ट, और फैक्ट्री एक्ट का मतलब है डेली बेसिस पर नौ घंटे से ज्यादा काम करेगी तो हम बोलेंगे ओवर टाइम वाला काम किया। तो ध्यान देना, साढ़े दस घंटे में आठ घंटे क्या है? नॉर्मल टाइम। अगला एक घंटा क्या हो जाएगा फिर? एक्स्ट्रा। अच्छा नौ से ऊपर कितने? डेढ़ घंटे, और डेढ़ गुना कर दूंगा मैं दो, समझो टोटल आएगा मेरा ये बारह घंटे। बस अगर आप एक एंट्री समझ गए, पूरे का पूरा क्वेश्चन समझ गए आप, तो मंडे काम किया साढ़े दस घंटे, नॉर्मल टाइम इसके अंदर है आठ घंटे का। अगला एक घंटा भी क्या आएगा मेरा? एक्स्ट्रा टाइम। उसको मैं ना तो नॉर्मल बोलूंगा ना उसे बोलूंगा ओवर टाइम, वो क्या है मेरा? Extra time. As per factory act extra time पर ओवर टाइम रेट नहीं मिलता है, नॉर्मल रेट मिलता है। देखो साढ़े दस घंटे में आठ घंटे नॉर्मल है, एक घंटे एक्स्ट्रा है, डेढ़ घंटे क्या है फिर? ओवर टाइम। और डेढ़ घंटे को मैं दो से मल्टीप्लाई कर रहा हूं बिकॉज फॉलो कर रहा हूं मैं ऑल्टरनेटिव नंबर टू, जहां पर मैं क्या निकाल रहा हूं? इक्विवेलेंट आवर्स। देखा आपने? और फिर किससे मल्टीप्लाई करूंगा बाद में? नॉर्मल वेज रेट से मल्टीप्लाई करूंगा। भाई देखो मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं रेट को दुगना कर लूं या मैं आवर्स को दुगना कर लूं। तो मैंने फॉलो किया आवर्स को दुगनी करने वाली टेक्निक। मैंने इसे क्यों फॉलो करी, पहले वाली क्यों फॉलो नहीं करी? क्या उसमें आंसर डिफरेंट आएगा? आंसर दोनों में सेम आएगा, बट क्योंकि हमारे इंस्टीट्यूट ने टेक्निक नंबर दो को फॉलो कर रखा है, इसीलिए मैं भी टेक्निक नंबर दो को फॉलो कर रहा हूं, क्योंकि एग्जाम के अंदर आपका आंसर चेकर के आंसर से मैच होना चाहिए, क्योंकि अगर चेकर बेवकूफ निकला तो हो सकता है आपको नंबर ना दे। समझ गए ना? अगर चेकर बेवकूफ निकला तो हो सकता है आपको नंबर ना दे। चलिए अब बात करते हैं ट्यूसडे की। सिर्फ आठ घंटे काम किया तो ना तो एक्स्ट्रा किया ना ओवर किया, कितना आ गया ये? आठ घंटे। फिर साढ़े दस घंटे, आठ घंटे नॉर्मल, एक घंटे एक्स्ट्रा, डेढ़ घंटे ओवर टाइम, दो से मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आ गया? बारह। फिर है साढ़े नौ घंटे, आठ घंटे नॉर्मल, एक घंटे extra, zero point five over time, गुना कर दो दो से तो कितना हो गया? एक और एक, ये हो गया आपका दस घंटे। फिर उसके बाद साढ़े दस घंटे, तो आठ घंटे नॉर्मल, एक घंटे एक्स्ट्रा, वन पॉइंट फाइव गुना दो, टोटल मिला के बारह घंटे। सैटरडे तो छुट्टी बताया बाबूजी है, सबको ऐड कर दो तो बारह प्लस आठ प्लस बारह प्लस दस प्लस बारह, इसको चौवन घंटे की पेमेंट मिलेगी। यानी काम तो किया उनचास घंटे, पेमेंट मिलेगी चौवन घंटे की, चौवन घंटे गुना नॉर्मल वेज रेट, बस आ गया मेरा wages payable for worker A.
तो ये था मेरा वर्कर ए के लिए इक्विवेलेंट टाइम। ऐसे निकालूंगा वर्कर बी के लिए। तो वर्कर ए वाला नोट कर लो, कर लिया हुआ नोट, आगे बढ़ता हूं। हम्म, लो कर लो। चलो भाई वर्कर बी का निकालता हूं। Statement showing equivalent hours for B, एक होगा डे, फिर एक होगा आवर्स वर्कड, फिर होगा नॉर्मल टाइम, फिर होगा एक्स्ट्रा टाइम, फिर होगा ओवर टाइम। इन तीनों को जोड़ के आ जाएगा equivalent hours. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and total. तो काम किया इसने आठ घंटे, आठ घंटे, आठ घंटे, आठ घंटे, आठ घंटे और आठ घंटे। तो कुल मिलाकर इसने काम किया अड़तालीस घंटे। तो देखो आठ घंटे नॉर्मल है, कुछ एक्स्ट्रा नहीं करा ना इसने ओवर टाइम किया, आठ घंटे, फिर आठ। Very simple, very simple, very simple, very simple. अब जरा ध्यान देना, सैटरडे के लिए क्या बोला था, चार घंटे काम करेगा तो आठ घंटे की पेमेंट मिलेगी। ये लाइन बेकार है हमारे लिए, क्यों? कंपनी फॉलो करती है फैक्ट्री एक्ट। अगर कोई कंपनी फैक्ट्री एक्ट को फॉलो करती है तो भाई साहब उस केस के अंदर हम निकालेंगे over time as per factory act. हमें मतलब ही नहीं है बाकी कोई कंडीशन क्वेश्चन में दी है कि नहीं दी है। तो ध्यान देना, आठ घंटे में नॉर्मल टाइम कितना था, चार घंटे, एक्स्ट्रा कितना आठ घंटे, एक्स्ट्रा कितना चार घंटे। देखो मेरे पास दो ऑप्शन है, एक तो क्या है मेरे को कि यहाँ पे चार लिखूं, यहाँ पे चार लिखूं, यहाँ पे लिखूं आठ, या फिर एक है कि यहाँ पे आठ लिखूं, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे आठ। समझ गए? तो दो ऑप्शन है मेरे पास। तो लो जी ये ऑप्शन फॉलो कर लेता हूं मैं। कितना हो गया ये, अड़तालीस घंटे। समझ में आ गई ना बात? मैं चाहूं उसे एक्स्ट्रा में लिख दूं, मैं चाहूं उसे नॉर्मल में लिख दूं, क्योंकि नॉर्मल टाइम कितना आठ घंटे।
चलूं आगे, चलिए statement showing equivalent hours for C बनाओ भाई, डे आओ भाई, काम किया साढ़े दस घंटे, आठ घंटे नॉर्मल में आएगा, एक घंटे एक्स्ट्रा में आएगा, डेढ़ घंटे आएगा ओवर टाइम में, इसे कर देंगे दो से मल्टीप्लाई, टोटल हो जाएगा मेरा बारह घंटे। ऑल राइट, अगला आठ ही घंटे काम किया ट्यूसडे को, तो यहाँ पर आएगा आठ आठ। फिर उसने वेडनेसडे काम किया साढ़े दस घंटे, साढ़े दस घंटे, आठ आएगा नॉर्मल, एक आएगा एक्स्ट्रा, डेढ़ आएगा ओवर टाइम, दो से मल्टीप्लाई कर दूंगा हो जाएगा बारह। फिर इसने थर्सडे काम किया साढ़े नौ घंटे, आठ घंटे एक्स्ट्रा, आठ घंटे नॉर्मल, एक घंटे एक्स्ट्रा, और ये आ गया आपका एक और एक दस घंटे। फिर इसके बाद फ्राइडे काम किया साढ़े दस घंटे, आठ घंटे नॉर्मल, एक घंटे एक्स्ट्रा, डेढ़ घंटे आपका ओवर टाइम, गुना कर दो दो से तीन और एक चार आठ बारह। फिर इसने सैटरडे काम किया आठ घंटे, तो आठ घंटे काम किया तो आठ घंटे नॉर्मल लिख सकता हूँ, और चाहूँ तो चार घंटे नॉर्मल और चार घंटे एक्स्ट्रा, इससे आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये आ गया मेरा सिक्सटी टू आवर्स, सिक्सटी टू, और ये टोटल था मेरा फिफ्टी सेवन। तो भाई वर्कर सी के लिए भी निकाल लिया मैंने, समझ में आई बात? चलिए स्टेटमेंट शोइंग वेजेस पेबल, तीन वर्कर हैं, ठीक है जी। अच्छा, मेरा नॉर्मल वेज रेट क्या है? नॉर्मल वेज रेट तो ए का है पच्चीस रुपये पर आवर, बी का है साढ़े बारह और सी का कितना था सैंतीस पॉइंट पचास, प्लस कर दो डीए, तो डीए कितना था साढ़े पांच रुपये, डीए तीनों को मिलेगा। तो ये आ गया आपका तीस रुपये पचास पैसे टोटल आ गया। ये आ गया बारह और पाँच सत्रह, अट्ठारह रुपये आ गया। ये आ गया सात पाँच बारह, यानी फोर्टी थ्री रुपीज़ आ गया। अच्छा आपका इक्विवेलेंट आवर्स कितना है? इसका कितना है? फिफ्टी फोर, फोर्टी एट और सिक्सटी टू। मुझे क्या निकालना है? टोटल वेजेस। फॉर्मूला क्या है? इसे कह दो ए और इसे कह दो बी। सिंपल है भाई, ए गुना बी। ये आ गया वन सिक्स फोर सेवन, ये आ गया एट एट सिक्स फोर और ये आ गया टू ट्रिपल सिक्स। तो लो जी, क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपका यहाँ पर हो गया जी कंप्लीट। इस क्वेश्चन को कैटेगरी ए में भी डाल सकते हो, कैटेगरी बी में भी डाल सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन आपको डिफिकल्ट फील हुआ या आसान, आपको कैसा फील हुआ इस पर डिपेंड करता है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। आइए अगला कॉन्सेप्ट और लिखिए, treatment of normal time, normal idle time and abnormal idle time. क्या मतलब होता है जी? पहले तो मैं अगर आपसे पूछूं आइडल टाइम का क्या मतलब है? आइडल टाइम का, आइडल टाइम मींस निकम्मों की तरह बैठे रहे, काम नहीं किया। Worker kept on sitting without working, यह मतलब होता है आइडल टाइम का। तो ध्यान देना जरा, आइडल टाइम मतलब शुद्ध हिंदी में निकम्मा टाइम, यानी कि वर्कर मेरी फैक्ट्री के अंदर बैठा रहा, उसने काम नहीं किया। तो यहां पर आएंगे तीन सिनेरियो। पहला सिनेरियो, उसने काम नहीं किया तो मैंने कोई पेमेंट नहीं करी उसको, no payment, no payment to worker. भाई मैंने बोल दिया वर्कर को कि चार घंटे तू खाली बैठा था, चार घंटे के पैसे तो नहीं मिलेंगे भाई।
तो जब मैंने कोई कॉस्ट इनकर ही नहीं करी तो उसकी एडजस्टमेंट करने की बात ही खत्म हो गई। भाई आप देखा treatment of normal and abnormal idle time. एक वर्कर मेरी फैक्ट्री के अंदर खाली बैठा रहा, मैंने उसे कोई पेमेंट नहीं करी, तो कोई खर्चा इनकर ही नहीं किया मैंने। और जब मैंने कोई खर्चा इनकर ही नहीं किया तो ट्रीटमेंट की बात है नॉट एप्लीकेबल। अच्छा, दूसरा केस, वर्कर खाली बैठा रहा but yes payment to worker, कमबख्त को पेमेंट करनी पड़ी मुझे। ये क्या मतलब सर, आप निकम्मों को बिठा के खिला रहे हो? ध्यान देना, वर्कर खाली बैठा और मेरे को पेमेंट भी करनी पड़ी। अब यहां पर दो सूरतें बाकी हैं। पहली सूरत, पहली सूरत वो अनअवॉइडेबल था, वो टाइम अनअवॉइडेबल था, मतलब मैं चाहकर भी उससे काम नहीं करवा सकता था। आई एम सॉरी, मैं चाहकर भी उससे काम नहीं करवा सकता था, अनअवॉइडेबल था। ऐसा कौन सा टाइम कंपनी में होता है सर? एग्जाम्पल लिखो, लंच टाइम। मुझे पता है वर्कर इस समय प्रोडक्शन नहीं कर रहा है, खाना खा रहा है, बट मैं उसकी पेमेंट नहीं काट सकता। वर्कर को मैं ऐसा नहीं बोल सकता आधे घंटे लंच में खराब कर दिए, पेमेंट नहीं दूंगा। ऐसा बोले तो क्या हो जाएगा, फैक्ट्री में हंगामा हो जाएगा। अच्छा, दूसरा केस अवॉइडेबल, मतलब मैं अगर चाहता एज एन एम्प्लॉयर तो उस आइडल टाइम को अवॉइड कर सकता था। वर्कर खाली बैठा रहा चार घंटे, क्यों? क्योंकि मशीन खराब हो गई। क्या हो गया? Machine breakdown. ये गलती किसकी है भाई, मशीन ब्रेकडाउन होने की? ये गलती है एम्प्लॉयर की। टाइम पे मशीन का रिपेयर मेंटेनेंस नहीं करवाने से मशीन आसानी से खराब हो सकती है और कभी भी खराब हो सकती है। जैसे आपके घर में एसी लगा हुआ है, मशीन ही तो है वो। अगर आप उसका प्रॉपरली एएमसी ना कराओ साल में दो बार या तीन बार, उसकी सफाई ना कराओ, उसमें गैस चेक ना कराओ, एक रिपेयर ना कराओ, कभी भी गड़बड़ तो नहीं है, तो क्या होगा? कभी ना कभी तो मशीन अनएक्सपेक्टेड खराब होगी ही होगी। तो ये टाइम जो वर्कर खाली बैठा रहा मशीन खराब होने की वजह से, और हमें उसे पेमेंट भी करनी पड़ी, इसको हम अवॉइड कर सकते थे अगर हमने सही समय पर मशीन्स के रिपेयर मेंटेनेंस पे ध्यान दिया होता। तो कुल मिलाकर यह था हमारा अवॉइडेबल टाइम। तो सवाल यह है कि जब हमने एक्चुअल में पेमेंट की है वर्कर को, जब हमने एक्चुअल में पेमेंट किया वर्कर को, उस केस के अंदर ही सिर्फ, उस केस के अंदर ही सिर्फ आइडल टाइम को ट्रीट करने की बात आती है, बिकॉज हमने यहां पे कॉस्ट इनकर की है। तो क्या करें उस कॉस्ट का, सवाल ये होता है। तो समझ गए, ध्यान दो। तो लिखो idle time means worker kept on sitting without production, without production, but company paid him. Two category, एक होता है नॉर्मल आइडल टाइम जिसे हम बोलते हैं अनअवॉइडेबल, ये चाहकर भी हम अवॉइड नहीं कर सकते, जैसे लंच टाइम, टी ब्रेक। तो यहां मुझे पेमेंट करनी पड़ रही है, तो ध्यान देना, लिख रहा हूं मैं, cost of such normal idle time is absorbed in cost of product। यानी कि नॉर्मल आइडल टाइम के बदले जो हमने पेमेंट करी है उस पेमेंट को हम ऐड करते हैं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट की पेमेंट निकालते वक्त। ये था नॉर्मल आइडल टाइम का ट्रीटमेंट। आइए सेकंड कैटेगरी है मेरी abnormal idle time. Abnormal idle time जिसे मैं प्यार से बोलता हूं अवॉइडेबल आइडल टाइम। मैं चाहता तो अवॉइड कर सकता था बट कर नहीं पाया, जैसे मशीन ब्रेकडाउन, फैक्ट्री में आग लग गई, फायर इन दी फैक्ट्री, भूकंप आ गया, समझ गए। तो क्या है इस केस के अंदर, यहां मुझे पेमेंट करनी पड़ रही है, तो लिख रहा हूं cost of such abnormal idle time is abnormal loss.
लो जी, अब क्या बोल दिया मैंने कि जो मैंने खर्चा पे किया है एबनॉर्मल आइडल टाइम का, वो मेरे लिए खर्चा ही नहीं है, वो मेरे लिए लॉस है। It is not my cost, it is my loss. तो इसे मैं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट में चार्ज नहीं करूंगा। यहां पे लिख भी दूं क्या, hence, hence not charge to, hence not charge to cost of product. Note करो जी फटाफट, hence not charge to cost of product, not charge to cost of product. आइए एक एग्जांपल की मदद से आपको ये समझा देता हूं। देखो, नॉर्मल वर्किंग टाइम कंपनी में क्या है, मान लो नाइन टू फाइव थर्टी, जिसके अंदर लंच है थर्टी मिनट्स का, lunch of thirty minutes included, यह है नॉर्मल टाइम, ठीक है ना। अच्छा, यहां पे लिख रहा हूं मैं नॉर्मल वेज रेट, तो मान लो बोलता हूं आठ सौ रुपए पर डे, ठीक बात है। अच्छा, क्वेश्चन में गिवन है एबनॉर्मल आइडल टाइम चार घंटे का, हम्म, रुपीज लिख दिया, it is hours not rupees. चार घंटे क्या है एबनॉर्मल आइडल टाइम। अब मैं बोल रहा हूं आपको कैलकुलेट वेजेस, या इसको डीएलसी बोल देता हूं, DLC direct labour cost, calculate wages chargeable to product, chargeable to product. लिखो आंसर, लिखो आंसर, ध्यान देना जरा। यहां पे लिख रहा हूं मैं chargeable wage rate per hour, मैं क्या निकाल रहा हूं, वेज रेट पर आवर। तो ध्यान दो, आठ सौ रुपया पे करूंगा डिवाइड बाई आठ घंटे क्या है, साढ़े आठ घंटे क्या है मेरा टोटल टाइम माइनस आधे घंटे क्या है मेरा नॉर्मल आइडल टाइम। ध्यान दो, यही खास बात है बस, यही खास बात है बस कि मैंने चार्जेबल वेज रेट निकालते वक्त टोटल वेजेस डिवाइड बाई करा टोटल इफेक्टिव टाइम। इसे क्या बोलते हैं टेक्निकली हम, टोटल इफेक्टिव टाइम। लिखता हूं यहां पर मैं टोटल इफेक्टिव आवर्स। ये क्या होता है? ये होता है आपका टोटल टाइम यानी total hours minus normal idle time, normal idle hours. यानी टोटल आवर्स कितने थे? साढ़े आठ घंटे। आधे घंटे क्या था? नॉर्मल आइडल टाइम यानी कि लंच ब्रेक, तो आठ घंटे था मेरा टोटल इफेक्टिव आवर्स। तो यही है, यही चीज है total effective hours. This is my total effective hours. तो मेरा चार्जेबल वेज रेट क्या आ गया? चार्जेबल वेज रेट आठ सौ बटा आठ हो जाएगा, तो ये आ गया सौ रुपए घंटा, सौ रुपए पर आवर। अब जरा ध्यान देना, अब जरा ध्यान दो, यहां तक पहले पहुंचो, यहां तक पहले पहुंचो, पहुंच गए। अब जरा ध्यान दो, आठ घंटों में हुआ क्या है, आठ घंटों में हुआ क्या है, ध्यान देना। पूरे दिन कितने घंटे थे? साढ़े आठ घंटे। इसमें हुआ क्या है, ध्यान देना जरा। चार घंटे तो हुआ है प्रोडक्शन, है ना, और चार घंटे का है एबनॉर्मल आइडल टाइम, यानी वर्कर खाली बैठा रहा, एबनॉर्मल आइडल टाइम। अच्छा, आधा घंटा क्या है मेरा? आधा घंटा है लंच टाइम, इसे कहूंगा normal idle time, normal idle time. अब जरा ध्यान दो, मेरा चार्जेबल रेट कितना है? मेरा चार्जेबल रेट है सौ रुपए। इसका मतलब है चार गुना कर दूंगा सौ रुपए, यानी कि चार सौ रुपए तो मैं ऐड कर दूंगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट के अंदर। ये कहां ऐड कर दूंगा? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट में ऐड कर दूंगा as direct labour cost. Simple सी बात है भाई, पूरे दिन में आठ सौ रुपए पे किया हमने वर्कर को, तो आठ सौ में चार सौ कहां चार्ज कर दिया हमने? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट के अंदर। हमने आठ सौ चार्ज कर दिए कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट के अंदर। अच्छा, एबनॉर्मल में क्या करना है? तो सौ गुना यहां भी करना है मेरे को। कितना आ गया ये? ये भी आ गया मेरा चार सौ। ये चार सौ मेरा क्या है? ये है मेरा एबनॉर्मल लॉस।
एबनॉर्मल लॉस। इसे क्या मानूंगा मैं? इसे मैं लॉस मानूंगा, ये मेरी कॉस्ट नहीं है। अब सवाल यह है कि इस आधे घंटे का मुझे क्या करना है, तो ध्यान देना, इस आधे घंटे की जो कॉस्ट है ना वो ऑटोमेटिकली यहां पर एब्जॉर्ब हो गई है। क्या बोलेंगे इसे? ऑटोमेटिकली यहां पे क्या हो गई है? एब्जॉर्ब। तो पूरे दिन में आठ सौ रुपए पे किए, चार सौ रुपए ऐड कर दिए मैंने एज कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट के अंदर, और चार सौ रुपए के मान लिया मैंने अपना एबनॉर्मल लॉस, बिकॉज चार घंटे वर्कर खाली बैठा रहा, उसने कोई काम नहीं किया, हमें पेमेंट करनी पड़ी। और मजे की बात है, गलती हमारी ही थी, हमारी ही मशीन खराब हो गई थी, हमारी कंपनी में आग लग गई थी, समझ गए, यानी कि एबनॉर्मल सिचुएशन। तो ये है जी treatment of normal and abnormal idle time. इसको नोट कर लीजिए, फिर ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद इसके ऊपर क्वेश्चन करेंगे। यहां तक तो नोट हो ही गया था। और ये होता है हमारा टोटल इफेक्टिव आवर्स को निकालने का फॉर्मूला। उसमें क्या होता है, total hours minus normal idle time. इसमें एबनॉर्मल माइनस नहीं करते हैं। कर लो, नोट कर लो। चलिए तो लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद क्लास को कंटिन्यू करेंगे। Thank you.
Welcome back after the break. Break के बाद आप सभी का क्लास में हार्दिक स्वागत है। तो normal idle time and abnormal idle time का ट्रीटमेंट क्या करना है ये अपन समझ चुके हैं। अब करेंगे हम उसके ऊपर प्रैक्टिकल क्वेश्चंस। चलो क्वेश्चन नंबर 36 करते हैं जी। Question number 36, X an employee of ABC company gets the following emoluments and benefits. Basic pay मिलती है इसको 1000 पर मंथ। अंडरलाइन करो बेसिक पे 1000, पी डॉट एम लिखा हुआ है। पी डॉट एम का मतलब है पर मंथ। यह है बेसिक पे। बेसिक पे मतलब बेसिक वेजेस। अच्छा, फिर है डियरनेस allowance 200 पर मंथ, ठीक है। फिर गिवन है बोनस 20% ऑफ सैलरी एंड डीए, ठीक है। फिर अदर अलाउंसेस है 250 पर मंथ, ये भी ठीक है। आओ आओ आओ, पांचवा पॉइंट बेहद इंपॉर्टेंट, बेहद इंपॉर्टेंट, एम्प्लॉयर्स, अंडरलाइन करो एम्प्लॉयर्स। ये कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉय का नहीं एम्प्लॉयर का है, वर्कर का नहीं कंपनी का है। एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन टू पीएफ है 10% ऑफ सैलरी एंड डीए। तो मुझे बताओ ये जो एम्प्लॉयर्स का कंट्रीब्यूशन है क्या ये लेबर कॉस्ट का पार्ट बनेगा? यस और नो बताओ, क्या ये लेबर कॉस्ट का पार्ट बनेगा? आंसर इज यस, ये लेबर कॉस्ट का पार्ट बनेगा। तो जब मैं निकालूंगा टोटल वेजेस फॉर एम्प्लॉयर तो उसका मतलब होगा total labour cost for employer. कुल मिलाकर जब एम्प्लॉयर अपने काम के लिए टोटल वेजेस निकालता है तो उसका मतलब होता है टोटल लेबर कॉस्ट, और जब एम्प्लॉय अपने काम के लिए निकालता है टोटल वेजेस उसका मतलब होता है gross earning and net earning. आइए फिर बोलता है X work for 2400 hours per annum. ये पूरे साल में कितने घंटे काम करता है? 2400 घंटे काम करता है जी। Out of which 400 hours are non productive. Non productive क्या मतलब है नॉन प्रोडक्टिव का? नॉन प्रोडक्टिव का मतलब है इस टाइम में प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, और प्रोडक्शन नहीं हो रहा है इसका मतलब क्या है? ये आइडल टाइम। ओके, एंड लिखा है and treated as normal idle time. Underline करो वर्ड नॉर्मल आइडल टाइम। फिर कहता है question, you are required to find out effective hourly cost of employee X. Effective hourly cost of employee X, underline करो word effective hourly cost, cost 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 of employee X. तो लो भाई, Effective hourly cost of employee X, formula क्या होगा? Total direct labour cost divide by, क्या था formula? Total hours minus normal idle time hours. यही था, यही था फॉर्मूला। चलो तो निकालते हैं दोनों इंफॉर्मेशन को। आइए तो यहां पे कर रहा हूं मैं calculation of total direct labour cost, और किसके व्यू पॉइंट से? एम्प्लॉयर के व्यू पॉइंट से, कंपनी के व्यू पॉइंट से। सबसे पहले पे, पे की जाती है बेसिक पे, कितनी है? वन थाउजेंड पर मंथ, पूरे साल की कितनी? बारह हजार। फिर है डीए दो सौ पर मंथ, पूरे साल का कितना? चौबीस सौ, दो सौ गुना बारह महीने। फिर गिवन है बोनस, क्या बोला? Twenty percent of salary and DA, यानी twenty percent of this plus this, तो बारह हजार प्लस चौबीस सौ, चौदह चार सौ का ट्वेंटी परसेंट, ये आ गया टू एट एट जीरो। इसके बाद है अदर अलाउंसेस, कितना? ढाई सौ पर मंथ, तो ढाई सौ गुना बारह कितना आ गया? तीन हजार। बताओ कोई डाउट है यहां तक? ढाई सौ पर मंथ, कोई डाउट नहीं है। अब जरा खास बात, जो कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयर ने किया है वो भी लेबर कॉस्ट का पार्ट बनेगा। कितना पे किया? एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन टू पीएफ कितना है भाई? Ten percent of salary and DA, यानी बारह हजार प्लस चौबीस सौ, इसका टेन परसेंट कितना आ गया ये? चौदह चालीस। इसके अलावा कुछ और है? इसके अलावा कुछ नहीं है मेरे ख्याल। ऐड करो भाई, ये आ गया आपका इक्कीस सात सौ बीस। कोई डाउट इसके अंदर? इक्कीस सात सौ बीस सब ठीक ठाक है? इक्कीस सात सौ बीस, आओ ऊपर आओ। तो इक्कीस सात सौ बीस डिवाइड बाई टोटल आवर्स कितने हैं? चौबीस सौ। नॉर्मल आइडल टाइम कितना है? चार सौ। तो लो जी निकाल दो, इक्कीस सौ बटा दो हजार कितना आ गया ये? Ten point eight six per hour. लो जी आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स यहां पर हो गया है कंप्लीट, और ये कैटेगरी सी क्वेश्चन है मेरे हिसाब से। बाकी आप देख लो, कैटेगरी बी में आ रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है मेरे को, धीरे धीरे कैटेगरी सी में अपने आप आ जाएगा, और कैटेगरी सी में है तो भी कोई दिक्कत नहीं है मेरे को, कैटेगरी सी में ही रहेगा। चलें आगे, चलो इसके बाद करेंगे, आओ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी।
Question number 20, in a factory working 6 days in a week, हफ्ते में 6 दिन काम करती है, okay, and 8 hours each day, ठीक है जी, तो टोटल टाइम कितना है इसका, 8 आवर्स ईच डे, ठीक है। A worker is paid at the rate of rupees 100 पर basic, basic plus DA at the rate one twenty, one twenty percent of basic, यानी 100 रुपए पर डे प्लस 120% 100 रुपए का डीए मिलता है, तो 100 प्लस 120, सही है ना। अच्छा, ही इज अलाउड, अंडर करो word allowed, he is allowed to take 30 minutes off during his hours, during his hours, his, during his hours shift for meals break and 10 minute recess for rest। यानी पूरे दिन में 40 मिनट वर्कर को अलाउड है, 30 मिनट अलाउड है एज लंच के लिए और 10 मिनट चाय पानी सुट्टा ब्रेक, है ना। ओके, ये क्या है मेरा नॉर्मल आइडल टाइम, ये 30 मिनट और ये 10 मिनट क्या है मेरा normal idle time. During a week his card showed that his time was chargeable to, पूरे हफ्ते में, अंडरलाइन करो ड्यूरिंग ए वीक, हफ्ते की बात कर रहा है, उसने एक्स पे काम किया 15 घंटे, वाई पे काम किया 12 घंटे, जेड पे काम किया 13 घंटे, ठीक है। The time not booked was wasted while waiting for a job. इसका मतलब है जब कैलकुलेशन करेंगे तो कुछ टाइम ऐसा भी आएगा, कुछ समय ऐसा भी निकलेगा which was not booked, which was wasted while waiting for a job. While waiting for a job मतलब कस्टमर का ऑर्डर आए, इसका वेट करता रहा वो, बताओ क्या होगा वो, नॉर्मल आइडल टाइम या एबनॉर्मल आइडल टाइम। तो ये होगा आपका एबनॉर्मल आइडल टाइम। क्वेश्चन बोलता है in cost accounting how would you allocate the wages of workers for the week. कुल मिलाकर हमें एलोकेशन करनी है कि जॉब एक्स में कितना ऐड करेंगे डीएलसी, जॉब वाई में कितना ऐड करेंगे डीएलसी, जॉब जेड में कितना करेंगे डीएलसी और कितना होगा एबनॉर्मल लॉस, हमें ये निकालना है। आ रही बात समझ में? चलिए सबसे पहले निकालता हूं मैं total effective hours in a week, total effective hours weekly. तो देखो पूरे दिन में 8 घंटे है, 30 मिनट है आपका लंच ब्रेक और 10 मिनट आपका है छोटा मोटा ब्रेक। डिवाइड बाय 60 क्यों करा? क्योंकि हम आवरली बेस पे कन्वर्ट कर रहे हैं उसको, यानी 30 मिनट डिवाइड बाय 60 तो ये क्या हो जाएगा आधा घंटा, 10 मिनट डिवाइड बाय 60 तो ये क्या हो जाएगा 10 बाय 60 आवर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। गुना एक महीने में वो काम कर, एक हफ्ते में वो काम करता है 6 डेज। तो आइए ये मेरा एग्जैक्ट आ गया चवालीस घंटे। अच्छा, अब मैं निकाल रहा हूं टोटल आवर्स वर्कड, इसने एक्चुअल में कितने घंटे काम किया। तो ध्यान दो, पंद्रह घंटे काम किया एक्स पर, बारह घंटे काम किया वाई पर, और तेरह घंटे काम किया जेड पर। यानी कुल मिलाकर इन्होंने चालीस घंटे काम किया, चालीस घंटे। तो भाई चार घंटे क्या है मेरा, चार घंटे है मेरा एबनॉर्मल आइडल टाइम, चार घंटे, यानी चवालीस माइनस चालीस, चार घंटे है मेरा एबनॉर्मल आइडल टाइम। कोई दिक्कत नहीं यहां तक। अच्छा, अब निकाल रहा हूं total direct labour cost employer के व्यू पॉइंट से। आइडल टाइम और नॉट आइडल टाइम चाहे नॉर्मल हो चाहे एबनॉर्मल हो, इसका ट्रीटमेंट करते हैं हम एम्प्लॉयर के व्यू पॉइंट से। सोचिए, मुझे निकालना है टोटल डायरेक्ट लेबर कॉस्ट, क्या क्या पे किया गया इसको, इसको सौ रुपए का बेसिक पे किया गया है, तो ध्यान दो, सौ रुपए का बेसिक प्लस एक सौ बीस रुपए का डीए, और यह है आपका डेली, तो भाई दो सौ बीस गुना छह कर दो ना, ये आ गया तेरह सौ बीस। ठीक है, यहां तक मामला तेरह सौ बीस, यहां तक नोट भी कर सकते हो आप, नोट करना चाहो तो। चलो संग में नोट करते चल सकते हो, इस क्वेश्चन में कोई मुश्किल वाला क्वेश्चन नहीं है ये, <coughs> कैटेगरी सी क्वेश्चन बोल रहा हूं उसको मैं। अब जरा ध्यान दो, मैं निकाल रहा हूं इफेक्टिव वेज रेट, यानी कि chargeable wage rate, effective wage rate per hour. तो फॉर्मूला क्या था, total direct labour cost divide by total effective hours, और वो कितने हैं, चवालीस घंटे। कितना आ गया ये, आ गया तीस रुपए घंटा, तीस रुपए पर आवर। लो जी, अब करता हूं मैं एलोकेशन ऑफ डीएलसी या एलोकेशन ऑफ वेजेस कर देता हूं। लिखो allocation of wages, job X Y Z, और इसके अलावा क्या है, एबनॉर्मल आइडल टाइम। देखो एक्स में काम किया पंद्रह घंटे, वाई पे काम किया बारह घंटे, जेड पे काम किया तेरह घंटे, और चार घंटे वेस्ट किए। टोटल कितना हो गया ये, चवालीस घंटे। तो ध्यान देना, गुना तीस रुपए पर आवर, तीस रुपए पर आवर, तीस रुपए पर आवर, तीस रुपए पर आवर, एक सौ बीस रुपए। ये कहां जाएगा मेरा, ये है मेरा एबनॉर्मल लॉस।
ये है मेरा डीएलसी, तो ये कितना आएगा साढ़े चार सौ, यहाँ कितना आएगा ट्वेल्व थ्री सा थ्री सिक्सटी, थर्टीन थ्री सा थ्री नाइन्टी। ये तीनों क्या है मेरा डीएलसी, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। भाई क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपका यहां पर हो गया धराशाही। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं आप, इसके बाद इसे नोट कर लो। अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 42, क्वेश्चन नंबर 42 पढ़े क्वेश्चन को। कहता है calculate the employee hour rate of worker X from the following data. Basic pay है टेन थाउजेंड पर मंथ, डीए है थ्री थाउजेंड पर मंथ और फ्रिंज बेनिफिट है one thousand per month. Number of working days in a year कितना है तीन सौ। Twenty days are availed of as holiday on full pay in a year. क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है साल में बीस दिन आप छुट्टी मार लेना, फिर भी हम फुल पेमेंट करेंगे। इसका मतलब क्या है, जब साल में बीस दिन छुट्टी मारेगा मतलब वर्कर ने कोई काम नहीं किया बट स्टिल भी पेड। बताओ नॉर्मल है या एबनॉर्मल है? डेफिनेटली नॉर्मल है, क्योंकि ये पॉलिसी है कंपनी की कि साल में बीस दिन आप छुट्टी मारो, हम पैसे नहीं काटेंगे। तो it is normal idle time. लिख लो इसके आगे नॉर्मल आइडल टाइम। एबनॉर्मल क्या होता है? Unexpected wastage of time. Company को एक्सपेक्ट नहीं था, टाइम वेस्ट हो गया, वो होता है आपका एबनॉर्मल आइडल टाइम, अनएक्सपेक्टेड। ये क्या है? एक्सपेक्टेड। लंच करेगा, चाय पिएगा, वॉशरूम जाएगा, सुट्टा मारने जाएगा, थोड़ी बहुत बातचीत करेगा, एक आधा व्हाट्सएप चेक करेगा, नॉर्मल। लिखा assume a day of eight hours. तो आइए पहले क्या निकालना मुझे, पहले निकालता हूं मैं टोटल डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। तो ध्यान दो, दस हजार प्लस एक तीन हजार प्लस एक हजार गुना कर दो ट्वेल्व मंथ, ये क्या आ गया पूरे साल में इनकर होने वाली डायरेक्ट लेबर कॉस्ट, यानी चौदह गुना बारह, वन सिक्सटी एट। अब निकालता हूं total effective hours. Total effective hours, तो देखो तीन सौ दिन माइनस बीस दिन गुना एक दिन में आठ घंटे, ये आ गया two two four zero hours. मुझे क्या निकालना है? इफेक्टिव वेज रेट, जिसको हम चार्जेबल वेज रेट भी प्यार से बोलते हैं। Effective wage rate per hour क्या फॉर्मूला होता है? Total direct labour cost divide by total effective hours. लो जी, ये आ गया आपका पिचहत्तर रुपए। Question number forty two is complete. बताओ जी, इतना टुच्चा क्वेश्चन था ये क्वेश्चन नंबर बयालीस। कैटेगरी ए बी या सी? कैटेगरी सी। चलिए इसके बाद करेंगे question number thirty five. Question number thirty five पढ़ो, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है पहले। रिवर्स रीडिंग टेक्निक क्या पढ़ो इसकी requirement. Calculate the wage rate per hour for costing purpose. मतलब ये निकालना है वेज रेट किसके हिसाब से? इंप्लॉयर के हिसाब से। हमें क्या निकालना है? Wage rate per hour. Okay, formula क्या? Total direct labour cost divide by total effective hours. Simple है। चलो पढ़ते हैं। ए वर्कर इज पेड, तो ध्यान देना यहां पे मुझे निकालना है डीएलसी, तो निकालते हुए चलता हूं। चलो मैं कैलकुलेशन ऑफ डीएलसी, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कैटेगरी सी क्वेश्चन है। A worker is paid rupees ten thousand per month and dearness allowance of two thousand per month. तो अगर मैं पूछूं आपसे बेसिक पे कितना, तो कितना भाई? दस हजार पर मंथ है, पूरे साल कितना हो गया? एक लाख बीस हजार। दस हजार गुना ट्वेल्व मंथ, उसके बाद डीए, तो दो हजार पर मंथ है, तो दो हजार गुना बारह कितना हो गया? चौबीस हजार। भाई दो हजार रुपए पर मंथ गुना ट्वेल्व मंथ, एनुअल निकाल रहा हूं, एनुअल। आ जाओ। Worker contribution to provident fund, underline करो worker, worker contribution to provident fund is ten percent. ये किसका कंट्रीब्यूशन है? ये वर्कर का ही कंट्रीब्यूशन है और वर्कर के पैसे में से ही काट कर वर्कर के नाम पे जमा कराया जाएगा। क्या ये कॉस्ट का पार्ट बनेगा? आंसर इज यस, बट ये अमाउंट ऑलरेडी इसमें और इसमें इंक्लूडेड है, बिकॉज काटा नहीं है ना मैंने अमाउंट का भी, ये ग्रॉस अमाउंट है, ग्रॉस अर्निंग। फिर एम्प्लॉयर, फिर बोलता है एंड एम्प्लॉयर, अंडरलाइन करो employer, and employer also contribute the same amount as the employee. ये क्या बनेगा मेरा? कॉस्ट का पार्ट बनेगा, बिकॉज ये एडिशनल है। तो ध्यान दो, खास बात है इस पॉइंट के अंदर, एम्प्लॉयर्स contribution to PF. अब जरा ध्यान दो, क्वेश्चन ने क्या बोला, टेन परसेंट ऑफ वेजेस। या क्वेश्चन ने कुछ बोला ही नहीं, क्वेश्चन ने बस बोला टेन परसेंट। तो जब क्वेश्चन साइलेंट हो जाए, अपने मुंह से ना बताए, जब क्वेश्चन साइलेंट हो जाए अपने मुंह से ना बताए, तो टेन परसेंट ऑफ क्या होगा, बेसिक वेजेस प्लस डीए। यानी ये मतलब होता है वेजेस का for PF contribution, ESI contribution. Wages means basic pay plus DA. ध्यान देना जरा, मैं समझा रहा हूं कुछ आपको। क्वेश्चन ने बोला कंट्रीब्यूशन टू पीएफ है टेन परसेंट ऑन बेसिक वेजेस, तो क्या बोलेंगे हम, बेसिक वेजेस का टेन परसेंट। क्वेश्चन ने बोला टेन परसेंट ऑन, सिर्फ बोला वेजेस, तो इसका मतलब होता है basic wages plus DA. Question ने कुछ नहीं बोला, बस बोला टेन परसेंट, तो इसका मतलब है ten percent on basic wages plus DA. यानी जब क्वेश्चन मुंह से बोल देगा तो हम उसी का निकालेंगे percentage, otherwise basic wages plus DA का निकालेंगे परसेंटेज। इस क्वेश्चन के अंदर बस यही पॉइंट था जो थोड़ा यूनिक था, बाकी एवरीथिंग इज सेम। ठीक है, चलो तो भाई ten percent of basic and DA कितना होगा, एक बीस प्लस चौवालीस, एक बीस प्लस चौबीस कितना हो गया, एक चवालीस, एक चवालीस का टेन परसेंट कितना आएगा, चौदह चार सौ, एक चवालीस का टेन परसेंट। बात समझ में आ गई ना, इसको लिखवा भी दूंगा अभी। आगे बढ़ते हैं। Employee state insurance corporation corporation premium is six point five percent of, underline करो, वेजेस। क्या मतलब वेजेस का, basic plus DA, of which one point seven five percent is paid by employee. इसका मतलब क्या हुआ, एम्प्लॉय कितना पे कर रहा है, एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन टू ईएसआई कुल कितना है, साढ़े छह percent, one point seven five percent तो एम्प्लॉय दे रहा है, तो बाकी कौन दे रहा है फिर, बाकी ये खुद दे रहा है, तो कितना होगा six point five, one point seven five, ये आ गया फोर पॉइंट सेवन फाइव, यानी four point seven five percent of wages. और क्या मतलब है वेजेस का, wages means basic wages plus DA. तो भाई एक चवालीस का फोर पॉइंट सेवन फाइव परसेंट, ये आ गया मेरा सिक्स एट फोर जीरो।
चलो आगे बढ़ते हैं। It is firm's practice to pay two month wages as bonus. लो भाई अगेन कंपनी क्या पे कर रही है, दो महीने का बोनस पे कर रही है, यानी टू मल्टीप्लाइड बाई दो महीने का, टू मल्टीप्लाइड बाई वेजेस। क्या मतलब वेजेस का? वेजेस का अगेन मतलब है बेसिक प्लस डीए, यानी टेन थाउजेंड प्लस टू थाउजेंड, यानी बारह का दुगना हो गया चौबीस हजार, ये मिलता है एज बोनस। खर्चे सारे खत्म हो गए भाई इसके बाद तो, तो इसको ऐड कर लेते हैं यहां तक। One eight nine two four zero. कोई डाउट है यहां तक? क्वेश्चन कंप्लीट अभी नहीं हुआ है, नोट कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ूं। अब यहां पे निकाल रहा हूं मैं टोटल इफेक्टिव आवर्स। फॉर्मूला क्या है? Total hours minus normal idle time. आओ पढ़ते हैं क्वेश्चन को आगे। अब the number of working days in year है तीन सौ of eight hours each. Out of these worker is entitled, उसका अधिकार है to fifteen days leave on full pay. क्या है ये? नॉर्मल आइडल टाइम, यानी कि तीन सौ दिन गुना सॉरी माइनस पंद्रह गुना एट आवर्स डेली, कितना आ गया ये? टू एट्टी फाइव गुना एट, तो ये आ गया to to eight zero hours. मुझे क्या निकालना है? मुझे निकालना है इफेक्टिव वेज रेट। प्यार से तुम चार्जेबल वेज रेट भी कह सकते हैं। फॉर्मूला क्या है? ए बटा बी, यानी total direct labour cost divide by effective hours. ये आ गया आपका एट्टी थ्री रुपीज। आइए नोट कर लीजिए, स्पेशल नोट था इसके अंदर। Wages for PF, ESI and bonus means basic wages plus DA. बस यही पॉइंट था जो इस क्वेश्चन के अंदर यूनिक था। नोट कर लो जी इसको। ये था क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। सॉरी, तो ये था मेरा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव।
चलिए आगे बढ़ता हूं, आओ जरा लिखो concept, concept treatment of direct expenses. रुक जाओ जरा, इसको ट्रीटमेंट मत लिखो यार, इसको लिखो calculation of, calculation of direct expense. ध्यान दो, मैं आपको कॉन्सेप्ट रिकॉल करवाता हूं थोड़ा सा यहां पर। देखो, एक प्रोडक्ट को बनाने में बहुत सारे खर्चे होते हैं। कुछ खर्चों को हम बोलते हैं प्रोडक्ट स्पेसिफिक कॉस्ट और कुछ खर्चों को हम बोलते हैं common cost. Product specific cost का मतलब होता है टेक्निकल शब्दों के अंदर डायरेक्ट कॉस्ट, जो प्रोडक्शन बढ़ने से बढ़ जाते हैं और प्रोडक्शन घटने से घट जाते हैं। और कॉमन कॉस्ट का टेक्निकल वर्ड है इनडायरेक्ट कॉस्ट, जिनका प्रोडक्शन से कोई खास लेना देना होता नहीं है। इसी को एक और नाम है ओवरहेड्स, ओवरहेड्स, ओवरहेड कॉस्ट, ठीक है ना, overhead, over the head, overhead cost, ठीक है जी। अच्छा, यहां पे जो खर्चे होते हैं डी सी के अंदर, इसे हम तीन पार्ट में तोड़ते हैं। एक होता है डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट, एक होता है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट और एक होता है डायरेक्ट एक्सपेंस। डायरेक्ट एक्सपेंस बोले तो जैसे रॉयल्टी, आया कुछ याद, रॉयल्टी। अच्छा, ये कौन सा खर्चा है? ये तीनों खर्चे कौन से हैं? ये तीनों खर्चे हैं जॉब ओरिएंटेड, मतलब product specific, job oriented. Customer का ऑर्डर आया तो खर्च करना पड़ेगा, कस्टमर के ऑर्डर बढ़ गए तो खर्चा बढ़ जाएगा, कस्टमर का ऑर्डर नहीं आएगा तो खर्चा कम हो जाएगा, यानी कि प्रोडक्ट स्पेसिफिक। इसी को टेक्निकल शब्दों में जॉब ओरिएंटेड खर्चे भी कहते हैं। डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट, प्रोडक्शन के बढ़ने पर प्लास्टिक बॉडी, रिफिल, कैप ज्यादा चाहिए होंगे। लेबर कॉस्ट, मैंने वर्कर को बोला एक पेन को बनाएगा पांच रुपए दूंगा, तो ये क्या है मेरी डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। आगे बात समझ में, इस वाले कॉन्सेप्ट के अंदर हमें इसकी कैलकुलेशन करनी है। किसकी कैलकुलेशन करनी है हमारे को? हमें कैलकुलेशन करनी है डायरेक्ट एक्सपेंस की। यहां तक पहले हजम करो, आओ जी, ओवरहेड। अब जरा ध्यान देना, ओवरहेड को हम अगेन तीन कैटेगरी में तोड़ते हैं। एक होता है आपका फैक्ट्री ओवरहेड। ओवरहेड को मैंने शॉर्ट में ओ एच लिख दिया है। फैक्ट्री ओवरहेड मतलब वो खर्चा जो फैक्ट्री में हो रहा है, जैसे मशीन का रेंट, फैक्ट्री का रेंट। खर्चा कैसा है? ये कॉमन खर्चा है। एक फैक्ट्री के अंदर अगर बनते हैं चार प्रोडक्ट, तो ये खर्चा किसी एक के लिए नहीं हो रहा है, इट इज कॉमन खर्चा, इसे बोलते हैं फैक्ट्री ओवरहेड। दूसरा होता है आपका office and admin overhead, office and administration overhead. कौन सा खर्चा भाई? फैक्ट्री बना के तो माल बिकेगा नहीं ना, ऑफिस खोलना पड़ेगा। ऑफिस खोलोगे, सेल्समैन रखोगे वहां पर, है ना, वहां पे अकाउंटेंट बैठा होगा जो पूरी एंट्री मार रहा होगा, खरीद की, परचेज की, है, सेल की, तो वहां का खर्चा, ऑफिस का रेंट, सारे खर्चे आएंगे आपके ऑफिस एंड एडमिन के अंदर। तीसरा हेड है आपका सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड। क्या मतलब इसका? सेलिंग खर्चा, सेलिंग ओवरहेड मतलब एडवर्टीजमेंट का खर्चा। भाई कस्टमर को पता कैसे पड़ेगा? ऐड करना पड़ेगा। फिर उसके बाद है डिस्ट्रीब्यूशन का खर्चा, डिस्ट्रीब्यूशन मतलब कुरियर कंपनी का खर्चा। तो ओवरहेड को भी हम तीन कैटेगरी में तोड़ते हैं। ओवरहेड मतलब होता है कॉमन खर्चा। क्या खर्चा? कॉमन खर्चा। तो इस वाले कॉन्सेप्ट के अंदर हम डायरेक्ट एक्सपेंस को आइडेंटिफाई करने की बात सीखेंगे। तो ध्यान देना, डायरेक्ट एक्सपेंस मतलब कौन से वाला खर्चा? वो खर्चा जो जॉब ओरिएंटेड है, वो खर्चा जो ओवरहेड नहीं है, वो खर्चा जो डीएमसी नहीं है, वो खर्चा जो डीएलसी नहीं है। समझ में आ गई बात? तो ये है मेरा कॉन्सेप्ट, इसको नोट कर लो आप। इसके बाद इसके ऊपर करेंगे क्वेश्चन। डायरेक्ट एक्सपेंस मतलब वो खर्चा जो ओवरहेड नहीं है, डीएमसी नहीं है, डीएलसी नहीं है, जॉब ओरिएंटेड है। चलो लिख देता हूं इस बात को शॉर्ट के अंदर। देखो, डायरेक्ट एक्सपेंस मतलब वो खर्चा जो ओवरहेड नहीं है, जो डीएमसी नहीं है, जो डीएलसी नहीं है, जो जॉब ओरिएंटेड है। देखा आपने, उसी बात को मैंने सिंपल सिंबल के अंदर लिख दिया। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 43 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 43 आ जाओ भाई, क्वेश्चन नंबर 43।
क्वेश्चन नंबर 43 पढ़े क्वेश्चन को। Aditya limited is an engineering manufacturing company producing job order on the basis of specification given by the customers. During the last month it has completed 3 jobs work, namely A, B and C. तीन ऑर्डर आए थे इनके पास, A, B and C. Following are the items of expenditure which are incurred, underline करना अब, apart from direct material and direct employee cost. यानी कि जो नीचे खर्चे दिए गए हैं क्वेश्चन नंबर 43 में, जो खर्चे दिए गए हैं, क्वेश्चन ने खुद से बोल दिया वो डीएमसी नहीं है, डीएलसी नहीं है। तो कुल मिला के मुझे क्या चेक करना है, बस अब मुझे बस ये चेक करना है कि क्या वो ओवरहेड है। अगर वो ओवरहेड नहीं होगा तो वो फिर डीई होगा, अगर वो ओवरहेड होगा तो फिर वो डीई नहीं होगा। सिंपल है भाई। क्वेश्चन अपने मुंह से बोल दिया कि नीचे दिए गए खर्चे अपार्ट फ्रॉम, तो ना तो डीएमसी है ना डीएलसी है, क्वेश्चन ने मुंह से बोल दिया। तो फिर कौन सा बचा, या तो होगा ओवरहेड या होगा डीई। तो अगर ओवरहेड है तो डीई नहीं है, और अगर ओवरहेड नहीं है तो डीई है। तो मुझे आइडेंटिफाई करना है डीई को। चलिए पढ़िए भाई, खर्चा number 1, office and administration cost 3 lakh रुपए। क्या है ये? ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट, यह है कॉमन खर्चा। क्या है ये टेक्निकली? ये टेक्निकली है आपका ऑफिस एंड एडमिन ओवरहेड। तो लिख लो इसके ब्रैकेट में ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड। अब क्योंकि हमारा ओवरहेड है तो हमारा डायरेक्ट एक्सपेंस हो ही नहीं सकता ये। चलो आगे बढ़ते हैं। Product blueprint cost, product blueprint cost for job A, underline करो, for job A, for job A, for job A, for job A, for job A. Sir अटक गए हो क्या आप? नहीं। उसने बोला यह खर्चा सिर्फ जॉब ए के लिए किया है, मतलब ये कॉमन खर्चा नहीं है, मतलब ये ओवरहेड नहीं है, तो फिर ये क्या है? डायरेक्ट एक्सपेंस। तो लिख लो इसके आगे डायरेक्ट एक्सपेंस। ये क्या है? डायरेक्ट एक्सपेंस। समझ गए? Product blueprint cost for job A, for job A मतलब सिर्फ जॉब ए के लिए खर्च हुआ है, मतलब कॉमन खर्चा नहीं है, मतलब ओवरहेड नहीं है, मतलब डीई है, डीई है, डीई मतलब डायरेक्ट एक्सपेंस है। आगे बढ़ते हैं, खर्चा नंबर 3, Hire charges paid for machinery, आ गया हो, यूज्ड आ गया हो, लिखा है for job work B, underline करो फॉर जॉब वर्क बी, क्या है ये लिखा है फॉर जॉब वर्क बी, यानी ये खर्चा जॉब बी के लिए किया गया है। इसका मतलब है ये खर्चा कॉमन खर्चा नहीं है, कॉमन खर्चा नहीं है मतलब ओवरहेड नहीं है, तो फिर ये क्या है, डायरेक्ट एक्सपेंस। तो लिख दो ब्रैकेट में डायरेक्ट एक्सपेंस, डायरेक्ट एक्सपेंस। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिखा है सैलरी टू ऑफिस अटेंडेंट, ये क्या है, ऑफिस का कॉमन खर्चा, तो ये क्या है मेरा ऑफिस एंड एडमिन ओवरहेड, या इसको मैं ऑफिस ओवरहेड भी कह सकता हूं। यह है मेरे ऑफिस के अटेंडेंट की सैलरी, सबके लिए काम कर रहा है वो तो, ए के लिए भी कर रहा है, बी के लिए भी कर रहा है, सी के लिए भी कर रहा है, तो this is my common cost. Common बोले तो ओवरहेड, और क्योंकि ऑफिस में खर्च हो रहा है तो क्या बोलेंगे, ऑफिस ओवरहेड। अगला पांचवा item, one time licence fee paid for software used to make computerised graphics. आ जाओ इसके बाद क्या लिखा हुआ है, for job C, for job C, underline करो वर्ड फॉर जॉब सी, मतलब ये खर्चा स्पेसिफिकली जॉब सी के लिए किया गया है। जॉब सी के लिए किया गया है मतलब कॉमन खर्चा नहीं है, मतलब ओवरहेड नहीं है, तो फिर क्या है, डीई, डायरेक्ट एक्सपेंस है। क्या है, डीई है, डायरेक्ट एक्सपेंस है। आगे बढ़ते हैं, खर्चा नंबर छह, salary paid to marketing manager. Marketing manager ये क्या है मेरा, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड। ये क्या है मेरा, selling and distribution overhead. This is my selling and distribution overhead. Requirement क्या है, calculate the direct expense attributable to each job. तो लो भाई, कैलकुलेशन ऑफ डायरेक्ट एक्सपेंस, तो जॉब है ए, जॉब है बी, जॉब है सी। तो आओ जरा, ए के लिए कौन सा खर्चा हुआ है, product blueprint cost, product blueprint cost कितना है भाई, एक लाख चालीस हजार। अच्छा, बी के लिए है hire charges for machine, hire charges for machine कितना है, चालीस।
फिर उसके बाद one time licence fees, one time licence fees कितनी है? पचास हजार। लो भाई कितना आ गया टोटल? एक चालीस, चालीस, पचास। लो जी, क्वेश्चन ने मुझे यही निकालने के लिए बोला था, निकाल डाला मैंने। क्वेश्चन नंबर 43 बताओ, कैटेगरी ए, बी और सी। कैटेगरी बी या सी में कोई एक होगा, आप देख लो। मेरे हिसाब से कैटेगरी सी है, बाकी आप सोच लो। आपको लगता है एक बार कैटेगरी बी में डाल देता हूं तो डाल दो कैटेगरी बी में, टेंशन मत लो, धीरे धीरे कैटेगरी सी में अपने आप आ जाएगा, बिल्कुल फिक्र मत करो। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 44 करते हैं। Question number 44, question number 44, question number 44। The following expenditure were incurred in Aditya Limited for the month of March 2023. हमें खर्चे दे रखे हैं मंथ के, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है? इसकी रिक्वायरमेंट है you are required to calculate direct expense for the month. हमें क्या निकालना है? हमें कैलकुलेशन करनी है डायरेक्ट एक्सपेंस की। तो हमें क्या करना है? Calculation of direct expense. चलिए पढ़ते हैं ये खर्चों को। लिखता है paid for power and fuel, paid for power and fuel. होता क्या है पावर एंड फ्यूल? देखो फ्यूल लगता है वैसे मशीन के अंदर, मशीनों को चलाने के लिए फ्यूल लगता है, जैसे जनरेटर को चलाने के लिए फ्यूल लगता है ना, वैसे ही पावर मतलब, पावर मतलब है जब मशीन चलाते हैं ना हम, तो मशीन बिजली खाती है तो बिजली का बिल आता है, उसे बोलते हैं पावर वाला खर्चा। तो कुल मिलाकर जो ये खर्चा है, ये खर्चा पहले तो ये बताओ ये खर्चा डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट? भाई ज्यादा मशीन चलेगी तो ज्यादा फ्यूल लगेगा, ज्यादा बिजली लगेगी, आंसर इज यस। ज्यादा खर्चा आएगा, आंसर इज यस। तो कुल मिलाकर ये बात तो कंफर्म हो गई कि ये है डायरेक्ट कॉस्ट, इनडायरेक्ट कॉस्ट तो नहीं है। तो पहले ये पता पड़ गया ओवरहेड तो नहीं है ये। अब चेक करते हैं ये डीएमसी या डीएलसी में कुछ है क्या। अगर ये डीएमसी डीएलसी में तो फिर ये क्या है? डीई। तो क्या ये डीएमसी है? क्या ये मटेरियल है? क्या ये फिनिश गुड्स का रॉ मटेरियल है? आंसर इज नो। ये मशीन का रॉ मटेरियल है भाई, और कंपनी मशीन थोड़ी बना रही है, कंपनी तो बना रही है प्रोडक्ट, तो ये डीएमसी नहीं है। क्या ये डीएलसी है? नहीं यार, हमने लेबर को कहां पेमेंट करी है इसके अंदर, ये तो बिजली का बिल पे कर रहे हैं हम, तो ये क्या है मेरा? डीई। कोई डाउट? सोचो इसके ऊपर कोई डाउट तो नहीं आ रहा?
ना मेरा ये ओवरहेड है, ना मेरा ये डीएमसी है और ना मेरा ये डीएलसी है। It is my DE, this is my DE. तो लिखूं यहां पर पावर एंड फ्यूल कितना है ये चार अस्सी बीस, चार अस्सी दो सौ, नॉट बीस। आगे बढ़ते हैं, wages paid to, wages paid to, underline करो, फैक्ट्री वर्कर्स। और फैक्ट्री वर्कर्स का मतलब होता है डायरेक्ट लेबर्स, आप चाहो तो लिख लो। फैक्ट्री वर्कर्स का मतलब होता है direct workers, factory workers means direct workers, और direct workers means direct labour cost. Factory workers का मतलब होता है डायरेक्ट वर्कर्स और डायरेक्ट वर्कर्स का मतलब होता है direct labour cost. Direct workers मतलब वो वर्कर्स जिनको दी जाने वाली पेमेंट प्रोडक्शन ज्यादा करने पर बढ़ जाएगी, प्रोडक्शन कम करने पर घट जाएगी। तो इट इज डीएलसी, तो इसमें नहीं आएगा। खर्चा नंबर तीन, bill paid to job worker, underline करो, to job worker, job worker, job worker, यानी कि हमने किसी स्पेसिफिक जॉब के लिए खर्चा किया है, कॉमन खर्चा तो नहीं है ये। तो ये कहां पर आएगा? ये आएगा आपका डीई के अंदर, यानी bill paid to job worker, bill paid to job worker, यानी कि ये जॉब ओरिएंटेड है, और जो भी खर्चा जॉब ओरिएंटेड होगा वो कहां पर आएगा? वो आएगा डीई के अंदर। ये है आपका नौ छियासठ, ये है जॉब ओरिएंटेड, लिखा था कॉन्सेप्ट में। आगे बढ़ो, खर्चा नंबर चार, royalty paid for production. Royalty के बारे में तो मैंने आपको एग्जांपल देकर समझाया भी था कि royalty is our direct expense, royalty is our direct expense. कितना है ये? चौरासी सौ रुपए, एट थाउजेंड फोर हंड्रेड। आगे बढ़ते हैं जी, fee paid to technician hired, फिर क्या लिखा हुआ है? फॉर दी जॉब। क्या लिखा हुआ है? फॉर दी जॉब, मतलब जॉब ओरिएंटेड। तो भाई फी पे क्या हो जाएगी? फी टू टेक्नीशियन क्या हो जाएगी? डायरेक्ट एक्सपेंस। कितना है ये? छियानवे हजार। चलो आगे बढ़ते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड, लो जी मुंह से बता दिया उसने, क्या है ये? ओवरहेड है, तो डीई तो नहीं है। अच्छा, खर्चा नंबर छह, commission paid to sales staff, commission paid to sales staff, sales staff यानी सेलिंग स्टाफ यानी सेलिंग ओवरहेड, तो मतलब ये खर्चा भी आपका ओवरहेड है, डायरेक्ट एक्सपेंस नहीं है। कुल मिलाकर ये चार खर्चे ही आपके डायरेक्ट एक्सपेंस है, चारों को ऐड कर देते हैं।
तो ये आ गया पंद्रह पचास छह सौ। लो जी, ये क्वेश्चन भी आपका यहां पर हो गया है कंप्लीट। इस क्वेश्चन को कैटेगरी बी में डालना है या कैटेगरी सी में डालना है ये आप देख लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप सोच सकते हैं कैटेगरी बी में रखना है या कैटेगरी सी में रखना है, आपकी मर्जी। बट टेंशन मत लेना, धीरे धीरे कैटेगरी बी में होगा, सी में आ जाएगा, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं जी। अब लिखो अगला कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट, और कॉन्सेप्ट की हेडिंग लिखो कंट्रोल रेशोज। यहां पर कुछ रेशोज निकालना हम सीखेंगे, कंट्रोल रेशोज। कंट्रोल रेशो, आओ जरा सबसे पहले ना आप कॉन्सेप्ट को लिख लो, मैं फिर समझाता हूं आपको। यहां पे पहले मैं कॉन्सेप्ट लिखवाऊंगा फिर समझाऊंगा आपको। तो लिखो, रेशो मतलब होता है दो इंफॉर्मेशन के बीच में लिंक स्टेब्लिश करना। एक होता है आपका एक्टिविटी रेशो, ए लिखता हूं ब्रैकेट में, ए फॉर एक्टिविटी, और इसमें आपको याद करने की टेक्निक भी दूंगा मैं, क्योंकि एग्जाम में गड़बड़ हो सकती है। एक होता है एक्टिविटी रेशो, फिर दूसरा होता है कैपेसिटी रेशो, पहला अल्फाबेट सी लिखूंगा यहां पर। तीसरा होता है एफिशिएंसी रेशो, एफिशिएंसी रेशो। इन तीनों रेशो को बोलते हैं कंट्रोल रेशो, इन तीनों रेशो को बोलते हैं control ratio. Activity ratio, capacity ratio and efficiency ratio. इनका मतलब अभी आपको मैं समझाऊंगा, टेंशन मत लेना आप। अच्छा, थोड़ा स्पेस छोड़ने के बाद यहां पे लिखो एस, लिखो एस ए बी, सभी लिखना, सब लोग लिखो, सब लोग, सब लोग लिखो, सब लोग एस ए बी, सब लोग लिखो। एस मतलब है, एस का मतलब होगा standard hours for actual output, standard hours for actual output. इसको पढ़ने का तरीका बताता हूं मैं आपको COSTING के अंदर। स्टैंडर्ड मतलब होता है चाहिए, हम इसे पढ़ेंगे रिवर्स, लेफ्ट टू राइट नहीं, राइट टू लेफ्ट। ध्यान दो, एक्चुअल आउटपुट जो प्रोड्यूस हुआ है उसको प्रोड्यूस होने में कितने घंटे लगने चाहिए।
एस मतलब standard hours for actual output. Right to left पढ़ेंगे। एक्चुअल आउटपुट जो प्रोड्यूस हुआ है उसको प्रोड्यूस होने में कितने घंटे लगने चाहिए। एक्चुअल आउटपुट जो प्रोड्यूस हुआ है उसको प्रोड्यूस होने में कितने घंटे लगने चाहिए, इसे प्यार से क्या बोलेंगे हम? एस। फिर उसके बाद है ए। ए मतलब है एक्चुअल आवर्स वर्कड। इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, सिंपल मतलब है इसका तो भाई कितने घंटे काम किया वर्कर ने, वर्कर ने कितने घंटे काम किया। फिर अगला है budgeted hours for budgeted output. यहां पर मैंने ओ ऑब्लिक पी लिखा है, इसका मतलब है आउटपुट। चलो फुल फॉर्म लिख देता हूं कि कंफ्यूजन ना हो जाओ आपको। आउटपुट। तो बी मतलब क्या है? बी मतलब है जो आउटपुट हमने प्लान किया था, इसका मतलब है प्लान्ड। जो आउटपुट हमने प्लान किया था उसे करने में कितने घंटे लगने चाहिए। एस में क्या था? अच्छा, एस और बी में फर्क क्या है? एस में फर्क है और बी में यह फर्क है कि एस बोलता है जो हमने प्रोड्यूस कर चुके हैं उसमें कितना लगना चाहिए था, और बी बोलता है जो हमने प्रोड्यूस करने की सोची थी उसमें कितना लगना चाहिए था। यह फर्क है बस। जैसे मान लो आपने जो COSTING के 30 क्वेश्चन किए एक दिन में, उसमें कितने घंटे लगने चाहिए थे, ये हो जाएगा आपका एस। अब नेक्स्ट डे की प्लानिंग कर रहे हो आप, कल मैं करूंगा 60 क्वेश्चन, तो उन 60 क्वेश्चन में कितना वक्त लगना चाहिए, ये हो जाएगा बी। यानी कि जब एक्चुअल आउटपुट के बेस में निकालूंगा चाहिए वाली फिगर तो बन जाएगी एस, और जब प्लान्ड आउटपुट फ्यूचर आउटपुट के बेस में निकालूंगा तो बन जाएगी बी। आ गया बात समझ में? तीनों टर्म समझ गए आप, एस ए बी, सब सब लोग समझ गए एस ए बी का फुल फॉर्म। अब जरा ध्यान दो, अब जरा ध्यान दो, इसको आप लिख लो। एक काम करो, पहले इतना सा बना लो, यहां पे ना स्पेस छोड़ देना थोड़ा, जैसे मैंने स्पेस छोड़ा ना, ये कम से कम इतना स्पेस छोड़ देना, या थोड़ा ज्यादा छोड़ देना स्पेस आप, क्योंकि मैं मेरे पास तो स्पेस ठीक ठाक है। ये नोट कर लो, एस ए और बी की फुल फॉर्म। सब लोग कर लो, सब लोग कर लो नोट।
चलो अब जरा आ जाओ, टेंशन मत लो, अभी आपको मैं सिर्फ फॉर्मूले को याद करने की टेक्निक बता रहा हूं और एस ए और बी का मतलब समझाया। देखो अब जरा ध्यान दो, मुझे जब निकालना है एक्टिविटी रेशो तो ये होता है एस बटा बी गुना सौ। एस का मतलब पता है, बी का मतलब पता है, राइट। देखो एस का मतलब पता है और बी का मतलब पता है, यानी एस बटा बी हो जाता है मेरा एक्टिविटी रेशो। अच्छा, फिर उसके बाद ए बटा बी हो जाता है मेरा कैपेसिटी रेशो। ए का मतलब पता है एक्चुअल आवर्स वर्कड, और बी का मतलब पता है, और एफिशिएंसी रेशो होता है मेरा एस बटा ए। ये होते हैं जी फॉर्मूले। अब उस फॉर्मूले को याद करने की टेक्निक बताना चाहता हूं मैं आपको, ध्यान देना, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके अंदर तीन इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल होता है। तो स्टूडेंट क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त कई बार फॉर्मूला गलत लिख देता है, फॉर्मूला गलत लिख दिया, आंसर गलत, नंबर मिलेंगे ही नहीं। तो फॉर्मूले का ठीक होना बहुत जरूरी है। और टेंशन मत लेना, अभी इनका मीनिंग आपको समझाऊंगा, पहले मैं आपको याद करवा रहा हूं। यहां पे उल्टा तरीका लिया है मैंने, पहले याद करवाओ फिर मतलब समझाओ, ताकि गहराई में मतलब समझ में आए, ठीक है ना। अब जरा ध्यान दो, शॉर्ट में लिख रहा हूं मैं ए सी ई, है ना, ए सी ई एक साथ लिख दिया, और फिर यहां पर एस ए एस, शुरू ऊपर का एस ए एस, और फिर यहां पर लिख दिया बी बी ए। कहां से आया भाई सब ध्यान देना जरा, क्या लिखा मैंने ए सी ई, तो ए यहां से आया, सी यहां से आया और ई यहां से आया, तीनों को जोड़ दिया। अच्छा, फिर लिखा मैंने एस ए एस, तो एस यहां से आया, ए यहां से आया और एस यहां से आया। फिर लिखा है बी बी ए, तो बी यहां से आया, बी यहां से आया और बी ए यहां से आया। अब जरा ध्यान दो, याद करने की ट्रिक, हर घर की कहानी है ये। और क्या कहानी है ये? हर घर की कहानी है कि हर घर में बहू हुक्म का इक्का होती है, इक्का मतलब एस, बहू हुक्म का इक्का होती है, और सास बबाल होती है, बबाल। लड़कियां इससे जल्दी रिलेट कर पाएंगी, चाहे मैरिड हो चाहे अनमैरिड हो। बहू हुक्म का इक्का और सास बवाल होती है। लड़कियां जो होती है ना, शादी से बहुत घबराती हैं। उनको लगता है कि यार हमने शादी कर ली ना तो जिंदगी नर्क हो जाएगी हमारी। और ये शादी ना करने के पीछे जो मेन रीजन लड़कियों का होता है, क्या कह लीजिए होता था, वो होती थी सास। उनको डर लगता है कि यार जो मेरी सास होगी ना, ना जाने कैसी होगी, क्योंकि सास के बारे में ना ऑलरेडी लड़कियां नेगेटिव होती हैं। उसके रीजन है दो। पहला रीजन है उसकी खुद की मदर।
जिसने अपनी छोटी छोटी बातों को भी बढ़ा चढ़ाकर अपनी बेटी को बताया हुआ है कि तेरी दादी ने मुझ पर यह अत्याचार किया, तेरी फला दादी ने मुझ पर यह अत्याचार किया, उसने मुझ पर यह अत्याचार किया, तो पहले तो वहां से नेगेटिव है अगली वो। और दूसरा, ये टीवी सीरियल्स जो सास को हमेशा नेगेटिव ही दिखाते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि सास पॉजिटिव ही होती है, सास नेगेटिव भी हो सकती है, बट मैरिज के टाइम पर नेगेटिव माइंडसेट लेके जाना गलत है। एग्जाम हॉल में अगर फेल होने की उम्मीद लेके जाओगे, गारंटी है पास नहीं हो सकते। तो एग्जाम हॉल में हमेशा पास होने की उम्मीद लेके जाना है, हमेशा रैंक लाने की उम्मीद लेके जाना है, हमेशा हाई स्कोर करने की उम्मीद लेके जाना है। इसे पॉजिटिविटी बोलते हैं। सास कैसे भी हो सकती है, बट शादी के टाइम, शादी के वक्त, शादी के बाद मन में पॉजिटिव चीजें लेके जानी है और माइंड को ओपन रखना है। सास एक्चुअल में वैसी है कि नहीं है, इसे ऑब्जर्व करना है। पहले से नेगेटिव नहीं हो जाना कि सास ने बोला प्याज काट दो तो नेगेटिव हो गए, मुझसे तो काम कराती है, मुझसे तो काम कराती है। नो रीजन पूछो ना यार उससे। आप अगर आप हाउस वाइफ है, कोई लड़की अगर हाउस वाइफ है तो उससे एक्सपेक्ट किया जाता है कि घर में थोड़ा बहुत काम वो करे। अगर वर्किंग है तो, तो भी एक्सपेक्ट किया जाता है घर के काम वो करे। भाई वर्किंग है तो क्या हो गया, आज की डेट में इक्वलिटी का जमाना है। वर्किंग मेल्स भी घर पे काम कर रहे हैं तो वर्किंग फीमेल्स भी घर पे काम करेंगे, क्यों? जमाना बराबरी का है। चलो ये सारी बातें मैंने क्यों बताई आपको यार, मेरा सिंपल मतलब है आपको ये फॉर्मूला याद करवाना। ये सब स्टोरी मैंने इसलिए बताई ताकि आपके दिमाग में सास और बहू बैठ जाए, बस मैं इतना ही चाहता था। स्टोरी को अब आप भूल जाओ, वो मैंने ऐसे ही बोला आपको याद करवाने के लिए, मेरा कोई और मतलब उसके अंदर नहीं है। अब जरा ध्यान दो, एग्जाम में इस टेक्निक से कैसे आपको याद आएंगे तीनों रेशोज के फॉर्मूले। ध्यान देना, मन में आप एग्जाम में सोचोगे, जैसे बोलेगा निकालो activity ratio, capacity ratio, efficiency ratio, आप सोचोगे कि बहू हुक्म का इक्का और सास बबाल होती है, तो बी बी ए, इसमें एल तो आ नहीं रहा, बी बी ए। तो एक्टिविटी का फॉर्मूला है एस बटा बी, कैपेसिटी का फॉर्मूला है ए बटा बी और एफिशिएंसी का फॉर्मूला है एस बटा ए। लो जी, हो गया याद करने का ट्रिक। मैं ना सास की बुराई कर रहा था, ना मैं बहू की बुराई कर रहा था, ना मैं मदर की बुराई कर रहा था, मैं सिर्फ इतनी बुराई इसलिए कर रहा था ताकि ये इंफॉर्मेशन आपके दिमाग में फिट हो जाए। एग्जाम के लिए आपको टेक्निक याद हो जाए कि बहू हुक्म का इक्का, एस माने हिंदी में क्या होता है इक्का, ए सी ई, एस माने क्या होता है इक्का, बहू हुक्म का इक्का और सास बबाल होती है, है ना। तो ये हो गया फॉर्मूले को याद करने की टेक्निक। आपको एस का मतलब बता दिया मैंने, ए का मतलब बता दिया मैंने और बी का मतलब बता दिया मैंने। अब आइए, जैसा कि मैंने कहा था पहले आपको मैं इसको लिखवा के याद कराऊंगा और उसके बाद इसका मीनिंग आपको समझाऊंगा। तो आइए आप एक एग्जांपल लेते हैं और इन तीनों का मीनिंग मैं आपको समझा देता हूं। मान लीजिए एक कंपनी ने प्लान बनाया और प्लान ये था, प्लान मतलब क्या बोलते हैं, बजटेड। प्लान ये था कि हम 1000 यूनिट्स बनाएंगे और एक को बनाने में लगेंगे पांच घंटे, तो पांच हजार घंटों में हम एक हजार यूनिट्स बनाएंगे। ये प्लान था। ऐसा आप भी तो करते हो, आज चार चैप्टर पढ़ूंगा, एक को पढ़ने में दो घंटे लगेंगे, आठ घंटे टोटल पढ़ूंगा, है ना। फिर एक होता है एक्चुअल। तो एक्चुअल में हुआ क्या, बारह सौ यूनिट्स बनाई गई, एक को बनने में छह घंटे लगे, कुल मिलाकर बहत्तर सौ घंटे काम किया गया, कुल मिलाकर बहत्तर सौ घंटे काम किया गया। अब जरा ध्यान दें, अब जरा ध्यान दें, यह है मेरा एग्जाम्पल, यह है मेरा एग्जाम्पल। मुझे निकालना है पहले एक्टिविटी रेशो। फॉर्मूला क्या है मेरा, सास बबाल एस बटा बी, ये मेरा फॉर्मूला, गुना सौ, रेशो के लिए सौ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अच्छा, ये तो है फॉर्मूला, मैं आपको समझा रहा हूं मीनिंग। एक्टिविटी मतलब क्या होता है, एक्टिविटी मतलब होता है काम। तो ये रेशो बात करता है कितना काम किया, ये बात करता है कितना काम किया। तो कितना काम किया वो क्या बता रहा है, कितना काम किया मुझे कहां से पता लग रहा है, तो मुझे यहां से पता पड़ रहा है कितना काम किया। मुझे कितना काम किया इससे पता पड़ रहा है। सोचा था हजार बनाऊंगा, बना दिए बारह सौ। बताओ काम करने के लेवल पर इंप्लॉय कैसा है? मैंने बोला हजार क्वेश्चन सॉल्व करो, बच्चे ने बारह सौ क्वेश्चन सॉल्व कर दिए। बताओ मेहनत करने में, काम करने में कैसा है वो? बहुत बढ़िया, यानी उसका एक्टिविटी रेशो अच्छा है। हमने बोला हजार, बना दिए बारह सौ, तो कितना परसेंट बढ़ा दिया भाई? एक सौ बीस परसेंट। कहा मैंने सौ, बना दिए एक सौ बीस, समझ गए? कहा मैंने हजार, बना दिए बारह सौ। ऑल राइट, समझ में आ गया आपको पहले प्रैक्टिकली इसका मीनिंग। अगर मैं यहां पे निकालूं एज लेमैन तो भाई बारह सौ बना दिए, मैंने हजार बोले थे, तो इसका मतलब है ये इंसान एक सौ बीस परसेंट काम किया है। मैंने उम्मीद करी थी सौ परसेंट काम करेगा, इसने तो एक सौ बीस परसेंट काम किया है, बंदा मेहनती है। तो एक्टिविटी मतलब कितना काम किया है भाई, कितना काम किया है भाई। अच्छा, अब निकालता हूं फॉर्मूले की मदद से। फॉर्मूला क्या था, एस मतलब क्या था, standard hours for actual output. Actual को बनाने में कितने घंटे लगने चाहिए थे, तो कितने बनाए एक्चुअल, बारह सौ। तो बारह सौ को बनाने में कितने घंटे लगने चाहिए थे, तो बारह सौ गुना पांच, ये हो गया मेरा एस। फिर उसके बाद बी, बी मतलब क्या था? Budgeted hours for budgeted output, जितने की हमने प्लानिंग की थी उसमें कितने घंटे लगने चाहिए थे, तो हजार की हमने प्लानिंग की थी और एक को बनने में पांच घंटे लगने चाहिए थे। निकाल लो भाई आंसर कितना आ रहा है, एक सौ बीस परसेंट। तो लो आपको मैंने एज ले मैन जो ये बताया एक सौ बीस परसेंट निकाल कर, वही आंसर तो यहां पर आया, बट एग्जाम में निकालना है एस बटा बी के बीच पर। एक्टिविटी रेशियो मतलब कितना काम किया है भाई, उम्मीद से ज्यादा या उम्मीद से कम। This is my activity ratio. ठीक है, चलो समझ गए मीनिंग। अब बात करेंगे, इसके बाद हम बात करेंगे एक्टिविटी रेशो के बाद एफिशिएंसी रेशो की बात करते हैं। एफिशिएंसी रेशो, एफिशिएंसी मतलब क्या होता है? एफिशिएंसी मतलब क्या होता है? एफिशिएंसी मतलब यह होता है कि वर्कर कितना स्पीड में काम कर पाता है, वो एफिशिएंट है कि नहीं है। एफिशिएंसी मतलब स्पीड। मैंने बोला एक यूनिट को बनने में पांच घंटे लगने चाहिए, मैंने क्या बोला था उसको? एक यूनिट को बनने में पांच घंटे लगने चाहिए, उसने कितने लगाए? छह घंटे। तो बताओ हमारा एम्प्लॉय एफिशिएंट है या नहीं है? मैंने कहा एक को बनने में पांच घंटे लगने चाहिए थे, मैंने कहा एक को बनने में पांच घंटे लगने चाहिए थे, उसने छह घंटे लगाए, एफिशिएंट है या नहीं? एफिशिएंट तो नहीं है। तो भाई कितना कम है? तो पांच बट्टा छह निकाल लो, कितना आ गया ये? तिरासी परसेंट एफिशिएंट है बस, तिरासी पॉइंट तीन तीन परसेंट एफिशिएंट है, क्योंकि एफिशिएंसी कम है ना, तो सौ से कम आएगा। भाई पांच घंटे में बन जानी चाहिए, बट बना रहा छह घंटे में, तो मैं क्या बोलूंगा? एफिशिएंसी कम है। आई बात समझ में? तो अब इसको निकालूंगा मैं फॉर्मूले के बेस पर। एफिशिएंसी रेशो क्या फॉर्मूला है याद करो, सास बबाल, तो बीच में क्या था यहां पर ए सी ई आखिरी वाला ही है, ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो, ए सी ई, तो ये ये वाला है, क्या होगा? एस बटा ए, एस बटा ए, एस बटा ए। तो एस कितना? एस मतलब क्या? Standard hours for actual output, actual बनने में कितना समय लगना चाहिए था? तो भाई बारह सौ बनने में बारह सौ गुना पांच समय लगना चाहिए था। एक्चुअल आवर्स वर्कड, ए मतलब एक्चुअल आवर्स वर्कड, तो कितना काम किया एक्चुअल में? बहत्तर सौ घंटे काम किया, ये ना, एक्चुअल आवर्स वर्कड बहत्तर सौ घंटे, निकाल लो कितना आ रहा है ये, ये आ रहा है आपका 83.33%। लो जी, हो गया मैच, समझ में आ गया एग्जांपल से। तो ये था मेरा एफिशिएंसी रेशो। वर्कर मेहनती तो है, काम ज्यादा किया है, मगर एफिशिएंट कम है। एक्टिविटी 120% है, मतलब वर्कर मेरा मेहनती तो है बट एफिशिएंट नहीं है भाई, कोई बात नहीं। चलो अब बात करते हैं कैपेसिटी रेशो की। कैपेसिटी रेशो आओ जरा, कैपेसिटी का मतलब होता है सिटिंग कैपेसिटी या कह लो वर्किंग कैपेसिटी। सिटिंग कैपेसिटी या वर्किंग, सिटिंग मतलब वो नहीं खाली बैठा वाला सिटिंग नहीं, वर्किंग कैपेसिटी। हमने उम्मीद की थी वर्कर से कि 5000 घंटे बैठ के काम करेगा वो, उसने 7200 घंटे काम किया है। बताओ कैपेसिटी ज्यादा है कि नहीं है? कैसे निकालूंगा? 7200 बटा 5000, 144%। This is my capacity, this is my capacity. समझ में आ गई बात? मैं उम्मीद करता हूं आपसे कि रोज आप 8 घंटे पढ़ें टोटल में, लेकिन आप पढ़ रहे हैं 10 घंटे, मतलब आपकी कैपेसिटी ज्यादा है। आप प्लान को रिवाइज करें, आप डेली 10 घंटे पढ़ सकते हैं। हर किसी की अपनी अपनी कैपेसिटी होती है। अब मैं निकालूंगा capacity ratio with the help of formula. Formula क्या है? ए बटा बी, ए डिवाइड बाई बी। आ जाओ भाई, ए डिवाइड बाई बी गुना 100। तो ए मतलब क्या है? ए मतलब है एक्चुअल आवर्स वर्कड, और कितने एक्चुअल आवर्स वर्कड? 7200 घंटे। और बी मतलब क्या है? Budgeted hours for budgeted output, यानी कि 1000 बनने में कितने घंटे लगने चाहिए थे गुना 100, तो 7200 बटा 5000 कितना आ गया? 144%। तो निकल गया कैपेसिटी रेशो भी। अब तीनों में डिफरेंस क्या है? एक्टिविटी मतलब कितना काम किया है, एफिशिएंसी मतलब काम की स्पीड क्या है, कैपेसिटी मतलब वर्किंग कैपेसिटी कितनी है, कितने घंटे एक जगह बैठ के काम कर सकता है। तो this is activity ratio, capacity ratio and efficiency ratio. फॉर्मूलों को याद करने की ट्रिक मैंने आपको बता दी है। बहु हुकुम का इक्का और सास बवाल होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक खास बात, एक्टिविटी, कैपेसिटी एंड एफिशिएंसी मतलब होता है S A S divide by B बी ए, है ना। अब जरा ध्यान दिए, मैं एक और चीज बोल रहा हूं, एक्टिविटी रेशो बराबर होता है capacity ratio into efficiency ratio. क्या सही हो रहा है ये? तो देखो ए से ए कट जाएगा तो क्या बचेगा, एस बटा बी। यानी कि मैंने क्या बोला, हेंस प्रूफ कर दिया आपको कि activity ratio equal to capacity ratio multiplied by efficiency ratio. तो कॉन्सेप्ट यहां पर हो गया आपका खत्म। चलिए क्वेश्चन करेंगे इसके बाद, पहले से नोट कर लीजिए आप, ऊपर का भी सारा नोट कर लिया सबने, ये ट्रिक व्रिक सब, ये एग्जाम्पल भी नोट कर लेना। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ करते हैं। बहुत ही मरा हुआ क्वेश्चन है, मेरा तो करवाने का मन भी नहीं है क्वेश्चन नंबर नौ, फिर भी आपको दर्शन करवा देता हूं इस मरे हुए क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ पढ़ो जी, क्या गिवन है क्वेश्चन नंबर नौ पढ़ो। If activity ratio and capacity ratio is 104% and 96%, find out the efficiency ratio. लो जी, कितना एक्टिविटी रेशो है? 104%। कितना है कैपेसिटी रेशो? 96%। और क्या निकालना है? एफिशिएंसी रेशो। बताओ तो एफिशिएंसी रेशो कितना आ जाएगा? 104% डिवाइड बाई 96% गुना 100, तो ये आ गया मेरा 108.33%। लो जी, क्वेश्चन नंबर नाइन आपका यहां पर हो गया जी कंप्लीट। नोट कर लो भाई इस मरे हुए क्वेश्चन को, नोट कर लो जी इस मरे हुए क्वेश्चन को। चलिए आगे बढ़ते हैं, कॉन्सेप्ट लिखो।
कॉन्सेप्ट लिखो, information based bonus scheme, information, information based bonus scheme. देखो वैसे तो हमें पता है बोनस पे करने की दो स्कीम है, हॉलसे स्कीम और रोवन स्कीम। बट कई बार क्वेश्चन के अंदर आपको कंपनी की एक अलग स्कीम दी हुई होगी। इसका मतलब है कोई भी कंपनी फ्री है अपनी खुद की बोनस स्कीम बनाने के लिए। मैं अगर चाहूं तो मैं अपनी कंपनी के लिए बोनस स्कीम अपने हिसाब से बना सकता हूं। तो ऐसा कोई क्वेश्चन आपके सामने आ जाए जहां पर वो अपनी बोनस स्कीम की बात खुद कर रहा हो, जहां वो बता रहा हो इतना काम करने पे इतना बोनस देंगे, बोनस ऐसे कैलकुलेट होगा, तो उस केस के अंदर हम क्वेश्चन में दी गई इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करेंगे और बोनस कैलकुलेट करेंगे। मतलब क्वेश्चंस के अंदर रोवन और हॉलसे के अलावा अपनी खुद की स्कीम भी हो सकती है। तो ऐसे क्वेश्चंस में लिखिए information given in question shall be followed to calculate bonus and total wages. Sir मतलब क्या है इसका? इसका मतलब क्या है, एग्जाम में कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया जहां पर ना रोवन लिखा है ना हॉलसे लिखा है, जहां पर क्वेश्चन ने अपनी ही बोनस स्कीम बताई हुई है, तो एग्जाम हॉल के बाहर आके ये मत बोलना कि सर ये question out of the syllabus आ गया। नहीं, वो question out of the syllabus नहीं है, क्योंकि कंपनी फ्री है अपनी खुद की बोनस स्कीम को डिसाइड करने के लिए। कंपनीज फ्री है, कोई भी किसी कंपनी को बाध्य नहीं कर सकता, कोई कंडीशन नहीं डाल सकता कि आपको बोनस ऐसे ही पे करना पड़ेगा, बोनस पे करने के दो ही तरीके, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो यही कॉन्सेप्ट था बस कि आपको अगर कोई ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में दिख जाए जिसके अंदर बोनस देने की कोई अलग स्कीम दे रखी हो, तो हम बोनस देंगे उसी के हिसाब से। ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। चलिए अब करते हैं एक क्वेश्चन नंबर उनतीस। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस के अंदर क्वेश्चन ने अपने आप से बोनस पेमेंट करने की मेथड दे रखे हैं, तो हम उसी को फॉलो करेंगे, बिकॉज जब क्वेश्चन स्पेसिफिक हो तो जो क्वेश्चन ने बोला है बस क्वेश्चन हमारे लिए माई बाप है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, Both direct and indirect labours of a department in a factory are entitled to production bonus. क्या मिलेगा उनको? Production bonus in accordance with group incentive scheme, the outline of which is as follows. यानी कि जो भी ग्रुप इंसेंटिव स्कीम है उसमें किस तरीके से बोनस पे किया जाएगा आपको नीचे बताया गया है। आइए, for any production in excess of standard rate fixed at 16,800 tons per month of 28 days, a general incentive of rupees 15 per ton is paid in aggregate. ध्यान देना, यहां पे क्या बोला गया, 28 दिन का स्टैंडर्ड, तो यहां पे लिख लेता हूं मैं जरा, यहां पे लिख रहा हूं मैं स्टैंडर्ड प्रोडक्शन रेट, और ये कितना है भाई, यह है सोलह आठ सौ टन, टन को शॉर्ट में टी लिख देता हूं, डिवाइड बाई 28 डेज, कितना आ गया ये 600 टन। इसका मतलब है हर दिन में 600 टन से ज्यादा अगर प्रोडक्शन होगा तो इंसेंटिव पे करेंगे 15 रुपए टन का, जितना भी ज्यादा होगा उसके ऊपर, जितना भी ज्यादा होगा उसके ऊपर 15 रुपए पर टन के हिसाब से। ठीक बात है। The amount payable to each separate group is determined on the basis of an percentage, assumed percentage of such excess production being conduct, being contributed by it, namely 65% by direct labours. तो ध्यान देना, जो भी बोनस बनेगा 15 रुपए पर टन के हिसाब से एक्स्ट्रा बनाने में, उसका 65% मिलेगा लेबर को, 15% बाय इंस्पेक्शन स्टाफ, 12% बाय मेंटेनेंस स्टाफ और 8% बाय सुपरवाइजरी स्टाफ। तो इन चारों ग्रुप के अंदर बोनस कैसे बटेगा, बोनस कैसे निकलेगा, ये बात क्वेश्चन ने अपने आप से बोली है। तो हमें क्वेश्चन की बात को सर आंखों पे रखना पड़ेगा और क्वेश्चन को सॉल्व करना पड़ेगा। रिक्वायरमेंट नंबर ए पढ़ लेने के बाद सबसे आखिरी में आ जाओ, पहले एक बार लिखा है from the following particulars for a month work out production bonus earned by each group. हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है प्रोडक्शन बोनस। हमें निकालना है कि हर ग्रुप को कितना बोनस मिला। यहां पर कितने ग्रुप है, चार ग्रुप है। पहला डायरेक्ट लेबर, दूसरा इंस्पेक्शन स्टाफ, तीसरा मेंटेनेंस स्टाफ, चौथा सुपरवाइजरी स्टाफ। चार ग्रुप है। तो हमें निकालना है कि इस महीने में इन्हें कितना बोनस मिलेगा। अच्छा, कुछ इंफॉर्मेशन दे रखी है अपने को नीचे। एक्चुअल वर्किंग डेज 25, एक्चुअल वर्किंग डेज है 20, सॉरी एक्चुअल वर्किंग डेज है 25। अब जरा ध्यान दो, एक्चुअल कितना है 25। इंफॉर्मेशन नंबर ए पे काम करता हूं।
नहीं यार रुको, पहले रुको, यहां पहले बनाता हूं मैं एक स्टेटमेंट शोइंग बोनस। चार ग्रुप है, पहला है मेरा डायरेक्ट लेबर, शॉर्ट में लिखा डीएल, फिर उसके बाद है इंस्पेक्शन स्टाफ, फिर इसके बाद है मेंटेनेंस स्टाफ, एम डॉट लिख दिया मैंने मेंटेनेंस को, और चौथा है मेरा सुपरवाइजरी स्टाफ, सुपरवाइजरी स्टाफ। इन चार ग्रुप के मुझे निकालने हैं बोनस। थोड़ा स्पेस देने के बाद अब मैं करता हूं पहले पॉइंट पर बात। एक्चुअल में काम किया गया 25 दिन, तो मैं अगर निकालना चाहूं स्टैंडर्ड प्रोडक्शन फॉर 25 डेज, यानी 25 दिन में कितना प्रोडक्शन हो जाना चाहिए था, तो अभी निकाला था मैंने 600, 600 टन पर डे का क्या है स्टैंडर्ड रेट गुना 25 डेज, यानी कुल मिलाकर 15,000 टन का प्रोडक्शन होना चाहिए था। एक्चुअल में कितना प्रोडक्शन हुआ है एक्चुअल में, तो क्वेश्चन में गिवन है एक्चुअल के अंदर हुआ है 21,000 टन, टी फॉर टन। अच्छा, तो एक्सेस कितना प्रोडक्शन हुआ है, एक्सेस, एक्सेस प्रोडक्शन हुआ है कितना, 21 माइनस 15, इसका मतलब है 6000 टन एक्सेस बनाए। इसके बदले क्या मिलेगा उनको, इसके बदले उनको मिलेगा इंसेंटिव, और इंसेंटिव क्या है 15 रुपए पर टन, यानी 6000 टन गुना 15 रुपए, तो ये आ गया मेरा 90,000। पॉइंट नंबर ए से मैंने निकाला है इंसेंटिव यानी कि बोनस, जैसा मुझे क्वेश्चन ने बोला वैसा 90,000 रुपए। यहां तक कोई डाउट है? अगर आपके मन में आ रहा हो कि सर आपने जो स्टैंडर्ड निकाला वो 25 डेज के लिए क्यों निकाला, तो उसका रीजन है मुझे क्वेश्चन के अंदर गिवन है एक्चुअल वर्किंग डेज 25 है, तो भाई जितने दिन उन्होंने एक्चुअल में काम किया है उसमें कितना बनना चाहिए था माइनस उसमें, उसमें कितना बना, इसी को तो बोलूंगा मैं एक्सेस प्रोडक्शन या कम प्रोडक्शन। तो आओ जरा इस 90,000 को मैं यहां बांट देता हूं। इंसेंटिव, इंसेंटिव कितना है 90,000 रुपए। तो भाई कितना बोला लेबर को, लेबर के लिए बोला गया 65% मिलेगा लेबर को, तो ये मिलेगा अट्ठावन पाँच सौ, तो इसको मिल जाएगा। फिर 90 का 15 मिलेगा आपको इंस्पेक्शन स्टाफ को, यानी तेरह पाँच सौ इनको मिल जाएगा। मेंटेनेंस को मिलेगा 12, तो 90 का 12 यानी दस आठ सौ इनको मिल जाएगा। और सुपरवाइजरी को मिलेगा 8, तो 90 का 8 यानी 7200 इनको मिल जाएगा। तो ये हो गया मेरा पॉइंट नंबर ए, बिल्कुल ठीक है। बस इसमें एक ही पॉइंट है और वो पॉइंट स्पेशल क्या है कि हम निकालेंगे स्टैंडर्ड प्रोडक्शन फॉर 25 डेज। ऐसा नहीं करेंगे कि 28 दिन वालों से कंपेयर करें, कंपैरिजन बेसिस ही गलत हो जाएगा। ये बताया था मैंने आपको कि कंपैरिजन करने के लिए हमेशा बेसिस सेम होना चाहिए।
आप आंसर को नोट करते हुए भी चल सकते हैं, नोट कर लो यहां तक। चलिए अब आते हैं पॉइंट नंबर बी। कहता है moreover if excess production is more than 20% above the standard. ये कह रहा है कि अगर जो एक्चुअल प्रोडक्शन है वो स्टैंडर्ड के 20% यानी 120% से भी ज्यादा हुआ, then direct labour also get a special bonus of rupees 5 per ton for all production in excess of 120% of standard. तो अगेन निकाल रहा हूं मैं स्टैंडर्ड प्रोडक्शन फॉर 25 डेज, तो क्या करूंगा मैं 600 टन पर डे गुना 25 डेज गुना 120%, क्योंकि 20% से भी ज्यादा होना चाहिए ना, तो स्टैंडर्ड कितना हो गया मेरा, ये आ गया मेरा 18,000 टन। और एक्चुअल कितना है, एक्चुअल प्रोडक्शन है 21,000 टन। एक्सेस कितना, एक्सेस प्रोडक्शन है 21 माइनस अठारह यानी कि 3,000 टन। अब यहां पे क्या मिलेगा, यहां पे अगेन मिलेगा बोनस, किस हिसाब से, 5 रुपए पर टन, कितना मिलेगा, 15। ये पूरे का पूरा कमीशन किसको मिलेगा, ये पूरे का पूरा बोनस किसको मिलेगा, डायरेक्ट लेबर को। ये था point number B, point number B. तो आइए यहां पे लिख दूं मैं बोनस कितना, कितना अमाउंट था, 15,000। ये पूरा इसको मिल जाएगा, इसे कुछ नहीं मिलेगा, इसे कुछ नहीं मिलेगा, इसे कुछ नहीं मिलेगा। चलिए अब आते हैं पॉइंट नंबर सी पर। ये था पॉइंट नंबर बी, अब आते हैं पॉइंट नंबर सी पर। पढ़ो भाई पॉइंट नंबर सी पढ़ो, क्या बोलता है क्वेश्चन का पॉइंट नंबर सी। <coughs> कहता है इंस्पेक्शन स्टाफ, किसकी बात कर रहा है ये, इंस्पेक्शन स्टाफ, ना ही डायरेक्ट लेबर की बात कर रहा है, ना ये मेंटेनेंस की बात कर रहा है, ना ही सुपरवाइजर स्टाफ की बात कर रहा है। ये किसकी बात कर रहा है, inspection staff. Inspection staffs are penalised. ओहो, अभी तो बोनस की बात चल रही है, पेनल्टी की बात हो गई यहां पर, तो penalised at rupees 20 per ton for rejection by customer in excess of 2% of production. अगर 2% से ज्यादा रिजेक्ट किया कस्टमर ने तो इंस्पेक्शन स्टाफ पर 20 रुपए टन की क्या लगेगी, पेनल्टी। तो ध्यान देना, बजटेड रिजेक्शन तो ध्यान दो, बना कितना एक्चुअल के अंदर, 21,000 टन, इसका मैक्सिमम 2% यानी 420 टन रिजेक्ट होगा तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, अगर इसके ऊपर हुआ तो दिक्कत हो जाएगी। अब जरा ध्यान देना, एक्चुअल रिजेक्शन कितना है, एक्चुअल रिजेक्शन है आपका 500 टन, क्वेश्चन में गिवन है। अच्छा, एक्सेस रिजेक्शन कितना हो गया, तो भाई 500 टन माइनस 420 टन यानी 80 टन। तो भाई पेनल्टी कितनी लग जाएगी, 80 टन गुना 20 रुपए पर टन, यानी 1600 रुपए की लगेगी पेनल्टी। और ये कौन करेगा, बी इंस्पेक्शन स्टाफ। तो ये 1600 रुपए इंस्पेक्शन स्टाफ में से माइनस हो जाएंगे, कर दे माइनस पेनल्टी, इंस्पेक्शन स्टाफ में 1600 माइनस कर दो। जैसा जैसा क्वेश्चन बोले वैसा वैसा करते जाओ, कोई टेंशन की बात नहीं है। चलिए अब पढ़ते हैं इसका आखिरी पॉइंट, और वो है डी। डी पॉइंट क्या बोलता है, maintenance staff are also penalised. ध्यान देना, किसकी बात कर रहा है अब ये, अब ये बात कर रहा है मेंटेनेंस स्टाफ की। देखो ना लेबर की बात कर रहा है, ना इंस्पेक्शन स्टाफ की बात कर रहा है, ना सुपरवाइजर स्टाफ की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है ये? ये बात कर रहा है मेंटेनेंस स्टाफ की। बोलता है maintenance staff are also penalised at the rate rupees twenty per hour for breakdown. तो ध्यान दो जरा, क्वेश्चन के अंदर मशीन का ब्रेकडाउन हुआ है क्या? क्वेश्चन में गिवन है कितने घंटे का ब्रेकडाउन है, 40 घंटे का ब्रेकडाउन है। क्या मतलब ब्रेकडाउन का? मशीन खराब हो गई, तो किसे लगेगी पेनल्टी? मेंटेनेंस स्टाफ को। मेंटेनेंस स्टाफ को लगेगी पेनल्टी, और पेनल्टी क्या है? 20 रुपए घंटा, 20 रुपए पर आवर, यानी 800 रुपए की लगेगी पेनल्टी किसको? मेंटेनेंस स्टाफ को। ध्यान देना ये पेनल्टी है, ये कोई बोनस नहीं है, इट इज पेनल्टी। तो ये पेनल्टी वाला अमाउंट माइनस होगा, तो 800 रुपए कर दो माइनस, क्वेश्चन खत्म। यही है आपका बोनस। लो जी, क्वेश्चन नंबर 29 हो गया आपका यहां पर कंप्लीट। बहुत ही आसान क्वेश्चन था, यूनिक क्वेश्चन था।
नोट कर लो, जैसा जैसा क्वेश्चन ने मुझे बोला वैसा वैसा मैं करता चला गया। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, क्वेश्चन नंबर 39 पढ़ो भाई, क्वेश्चन नंबर 39 पढ़ो। कैटेगरी सी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39, और इसके पहले वाला क्वेश्चन कैटेगरी बी क्वेश्चन था, उसके आंसर को वेरीफाई करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। कहता है A B and C were engaged on a group task for which a payment of rupees बहत्तर पांच सौ वॉज टू बी मेड। यानी पूरे के पूरे ग्रुप को, इसमें ए है बी है सी है, इनको बहत्तर पांच सौ की पेमेंट करनी है। As time basis, as time basis wages are 800 per day, B की 600 पर डे और सी की 500 पर डे। टाइम बेस्ड पेमेंट कितनी है इनकी? 800 पर डे, 600 पर डे और 500 per day. A worked for 25 days, B worked for 30 days and C worked for 40 days. Calculate the share of bonus to be distributed among the workers and total earning thereof. आओ भाई, worker A, worker B and worker C, और यहां पे लिख लो टोटल। आओ जरा, बेसिक वेजेस कितनी मिलनी चाहिए? 800 रुपए पर डे है, 25 दिन काम किया तो 800 गुना 25, 800 गुना 25। बी की है 600 पर डे और इसने काम किया है 30 दिन, और सी की है 500 पर डे और इसने काम किया है 40 दिन। तो अब भाई 800 गुना 25 कितना आ गया? 20,000। 600 गुना 30 कितना आ गया? 18,000। 500 गुना 40 कितना आ गया? 20,000। टोटल कितना आ गया? 58,000। क्या ऐड करेंगे इसके अंदर हम? बोनस ऐड करेंगे और यहां पर आ जाएगा टोटल। अब जरा ध्यान देना, मुझे टोटल बहत्तर पांच सौ की पेमेंट करनी है, ये मुझे गिवन है भाई। बेसिक है अट्ठावन सौ, अट्ठावन हजार, अब टोटल पेमेंट करनी है बहत्तर पांच सौ की, तो डिफरेंस क्या हो गया मेरा? बोनस। तो बहत्तर पांच सौ माइनस अट्ठावन क्या हो गया मेरा बोनस? चौदह पांच सौ। ये कैसे निकाला मैंने? Balancing figure, BF balancing figure चौदह पांच सौ मेरा। अब इस चौदह पांच सौ को मुझे इन तीनों में बांटना है, तो किस रेशो में बांट दूंगा मैं इसको? इसको बांट दूंगा बेसिक वेजेस के रेशो में, यानी कि ट्वेंटी इज टू अट्ठारह इज टू ट्वेंटी। क्वेश्चन ने कुछ नहीं बोला मेरे को, तो मैं ट्वेंटी इज टू अठारह, ट्वेंटी इज टू एटीन इज टू ट्वेंटी के रेशो में बांट दूंगा। तो चौदह पांच सौ बटा डिवाइड बाई फिफ्टी एट गुना ट्वेंटी, तो ये हो गया मेरा पांच हजार, ये हो गया मेरा पांच हजार, और ये हो गया मेरा पैंतालीस सौ। बस ऐड कर दो, क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। ये आ गया टोटल मेरा पच्चीस हजार, ये आ गया मेरा बाईस पाँच सौ और ये आ गया मेरा पच्चीस हजार। लो जी, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन भी आपका यहां पर कंप्लीट हो गया। कैटेगरी सी क्वेश्चन है, कुछ भी नया नहीं था, बस यही नया था कि बोनस बोनस को हम वेज के रेशो में बांट देंगे, because no information is given otherwise. अगर कोई इंफॉर्मेशन दी हुई होती तो हम उसी रेशो में बांटते। क्वेश्चन अगर बोलता टाइम के बेस पे बांटो तो हम डेज के बेस पे बांटते, बट क्वेश्चन ने कुछ नहीं बोला, तो we have apportioned the bonus amount in the ratio of basic wages. <coughs> तो चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन हो चुका आपका। तो आज की क्लास को यहीं पे साइन ऑफ करते हैं। Thank you.